बार ओम का उच्चारण करेंगे। ओ हम सांख्य दर्शन का अध्ययन कर रहे थे। पहला अध्याय चल रहा था और उसका इकसठवां सूत्र पढ़ रहे थे हम। प्रसंग ये चल रहा था, कुछ चीज़ें तो स्थूल हैं जो आँखों से दिख जाती हैं, उनका तो प्रत्यक्ष हो गया। जो आँख से दिख जाती हैं, इंद्रियों से दिख जाती हैं, उनका तो प्रत्यक्ष हो जाता है, तो हमको वो बात समझ में आ जाती है। परंतु संसार में सारी वस्तुएँ स्थूल नहीं हैं, बहुत सी वस्तुएँ सूक्ष्म भी हैं जो आँखों से नहीं दिखती। उनकी जानकारी कैसे करें? इसका उत्तर है कि उसके लिए अन्य प्रमाण हैं। प्रत्यक्ष प्रमाण से अतिरिक्त अन्य प्रमाण है अनुमान प्रमाण। और भी प्रमाण है, शब्द प्रमाण भी है। इन प्रमाणों से हमें फिर उनकी जानकारी हो जाती है जो चीज़ें सीधी आंख से नहीं दिखती। ये प्रसंग चल रहा था। तो ईश्वर भी आंख से नहीं दिखता, आत्मा भी नहीं दिखता, प्रकृति भी नहीं दिखती, तीन अनादि, तीनों सूक्ष्म है, आंख से कोई भी नहीं दिखता। प्रकृति से ईश्वर ने बहुत सी और वस्तुएं बनाई, वो भी सूक्ष्म है, वो भी आंख से नहीं दिखती। तो जो चीज़ें आंखों से नहीं दिखती उनकी जानकारी कैसे करें, उसके लिए बताया अनुमान प्रमाण का सहयोग लें, उससे जानकारी हो जाएगी। इस संदर्भ में ये इकसठवां सूत्र हम पढ़ रहे थे। इस सूत्र में महर्षि कपिल जी ने बताया कि प्रलय अवस्था में प्रकृति चुपचाप पड़ी थी, कोई हलचल नहीं थी, निष्क्रिय, चेष्टा रहित। जैसे मोटी भाषा में कहें तो यहाँ फर्श पे धूल धूल है या नहीं है ना?
जैसे यहाँ फर्श पे धूल बिखरी हुई है, ऐसे नहीं दिखती मोटे तौर पर, और झाड़ू लगाएँ तो दिख जाएगी। झाड़ू लगाएँगे ना तो धूल इकट्ठी हो जाएगी, फिर स्थूल हो जाएगी, फिर दिखेगी। जैसे यहाँ धूल बिखरी हुई पड़ी है, ऐसे प्रलय में प्रकृति सब बिखरी पड़ी थी, और उस प्रकृति में तीन प्रकार के छोटे छोटे परमाणु, सबसे छोटे परमाणु, मटेरियल में सबसे छोटे स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स, वो ऐसे बिखरे हुए थे। उसी तीन परमाणुओं के तीन प्रकार के परमाणुओं का नाम प्रकृति है। वो तो नित्य है, अनादि है, सदा से है, आगे भी सदा रहेगी। फिर ईश्वर ने उस मूल नित्य प्रकृति से रचना आरंभ की। पहली वस्तु बनाई महत्तत्व। सूत्र हमारा इकसठवां चल रहा था, आपके पास पुस्तक है तो देख लीजिए। सत्व रजस तमसाम साम्यावस्था प्रकृति। सत्व रजतम की जो साम्यावस्था है, साम्यावस्था बिखरी हुई अवस्था, जब ऐसे सब परमाणु बिखरे पड़े, ये साम्यावस्था है। तो वो प्रलय अवस्था थी, ये प्रकृति थी अपने मूल स्वरूप में, ये स्वाभाविक है, नित्य है। फिर इस प्रलय अवस्था से ईश्वर ने रचना शुरू की। प्रकृतिर महान, प्रकृति से पहला तत्व बनाया महत, इसका नाम है महत। और तत्व तो पीछे जोड़ देते हैं, तत्व माने वस्तु, पदार्थ, महत तत्व, महत नामक पदार्थ बनाया। ये शास्त्रीय नाम है महत, और व्यवहार में इसके लिए सरल शब्द है बुद्धि। क्या शब्द है? बुद्धि। तो इसी महत को बुद्धि नाम से कहते हैं। बुद्धि शब्द प्रचलित है, सब लोग जानते हैं। फिर बुद्धि के बाद दूसरी वस्तु बनाई अहंकार, महतो अहंकार, अहंकार बनाया। फिर अहंकार के बाद सोलह चीजें बनाई। अहंकारात पंच तन्मात्राणि उभयम इंद्रियम, पाँच तन्मात्राएँ बनाई और दो प्रकार की इंद्रियाँ, बाह्य इंद्रियाँ और आंतरिक इंद्रिय, ये दो तरह की इंद्रियाँ बनाई। बाह्य इंद्रियाँ हैं दस, पाँच ज्ञानेंद्रियाँ, पाँच कर्मेंद्रियाँ, ये बाह्य इंद्रियाँ हैं जो शरीर से बाहर काम करती हैं।
इनको बाह्य इंद्रियाँ बोलते हैं। और एक इंद्रिय है आंतरिक, जो हमारे शरीर के अंदर काम करती है, उसका नाम है मन। तो ये ग्यारह इंद्रियाँ हो गई, दस बाह्य इंद्रियाँ, एक ग्यारहवां मन। ग्यारह ये और पाँच तन्मात्राएँ, सोलह चीज़ें बनाई अहंकार के बाद। और दो पहले बन चुकी थी, महत और अहंकार। सोलह और दो अट्ठारह। इन अट्ठारह के समुदाय का नाम है सूक्ष्म शरीर। क्या नाम है? सूक्ष्म शरीर। इसमें सारे पदार्थ सूक्ष्म हैं, बहुत छोटे छोटे हैं। अब आगे सूत्र में देखिए, तन्मात्रेभ्य स्थूल भूतानी, जो पाँच तन्मात्राएँ बनाई थी ईश्वर ने, उन पाँच तन्मात्राओं से पाँच स्थूल भूत बनाए। ये स्थूल भूत, ये बड़े बड़े पदार्थ हैं, स्थूल हैं, जिनके नाम बहुत प्रसिद्ध हैं और आप जानते भी हैं। एक बार दोहराइए मेरे पीछे, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये पाँच भूत हैं। इनको पाँच भूत भी कह देते हैं, पाँच स्थूल भूत भी कह देते हैं, पंच महाभूत भी कह देते हैं। तो ये स्थूल पदार्थ हैं, इसलिए इनको स्थूल भूत कहते हैं या महाभूत कह देते हैं। तो ये पाँच वस्तुएँ ईश्वर ने बनाई तन्मात्राओं के बाद। अब अट्ठारह तो ये बनाई सूक्ष्म शरीर में, और पाँच ये बनाई। अट्ठारह और पाँच कितनी हुई? तेईस। एक मूल प्रकृति चौबीस और पच्चीसवां पुरुष। बस आगे लिखा है पुरुष इति पंचविंशतिर्गण, और पच्चीसवां पुरुष। और जब पुरुष की व्याख्या करेंगे तो दो हो जाएँगे, आत्मा और ईश्वर, ये दोनों पुरुष हैं। तो ऐसे विस्तार करेंगे तो छब्बीस हो जाएँगे, संक्षेप करेंगे तो पच्चीस। ठीक है। तो सांख्य में बहुत सारे लोग सांख्य दर्शन पढ़ते हैं और वो कहते हैं सांख्य में क्या चर्चा है? प्रकृति और पुरुष की चर्चा है। तो प्रकृति और पुरुष दो ही नाम लेते हैं, वो तीसरा भूल जाते हैं। फिर वो कहते हैं जी सांख्यकार तो नास्तिक है, वो ईश्वर की तो बात ही नहीं करता, प्रकृति और पुरुष दो ही की बात करता है। प्रकृति जड़ हो गई, पुरुष आत्मा हो गया। तो प्रकृति और आत्मा बस दो को मानता है, ईश्वर को तो मानता नहीं। अब ये अनाड़ी लोग हैं जिनको दर्शन पढ़ना नहीं आता, सांख्य दर्शन पढ़ना नहीं आता, वो लोग ऐसी बेकार की बात करते हैं। सांख्य दर्शन में कम से कम बीस पच्चीस सूत्र ऐसे हैं जिनसे ईश्वर की सत्ता सिद्ध होती है। अब वो सूत्र क्यों नहीं पढ़ते जहाँ इतना साफ लिखा है?
इस पुस्तक में पूरे सूत्र हैं क्या? छह अध्याय तक हैं? तो तीसरा अध्याय खोलिए। तीसरे अध्याय का छप्पनवा सूत्र देखिए। स ही सर्ववित सर्वकर्ता, है ना? स ही सर्ववित सर्वकर्ता। देखिए कितना साफ स्पष्ट लिखा है। स वह ही निश्चय से सर्ववित सर्वव्यापक है, ईश्वर सर्वव्यापक है और सर्वकर्ता सर्वशक्तिमान है, सारे काम करता है, सृष्टि को बनाता है, चलाता है। अब ये लक्षण जीव पर तो लागू नहीं हो सकता। जीव ना तो सर्वव्यापक है ना सर्वशक्तिमान है, वो सारे काम नहीं कर सकता। और ये साफ साफ लिखा है सूत्र। अब ये ईश्वर पे लागू होता है। और इससे अगला देखिए सत्तावन, ईदृशेश्वर सिद्धि सिद्धा, है ना ऐसा? ईदृश ईश्वर सिद्धि। अब देखो साफ साफ ईश्वर लिखा है, ईश्वर सिद्धि सिद्धा, ऐसे ईश्वर की सत्ता सिद्ध है, कोई इसका खंडन नहीं कर सकता। ये चैलेंज वाली भाषा है। जैसे लोग व्यवहार में चैलेंज करते हैं ना, आओ कोई माई का लाल सामने <laughs> नहीं, कोई माई का लाल हो तो जिसमें दम हो सामने आओ, सिद्ध करो, ईश्वर का खंडन करके दिखाओ, किसी में दम हो तो। ऐसी बढ़िया भाषा है चैलेंज वाली। अब कितने साफ सूत्र हैं जिनमें लिखा है कि ईश्वर है, फिर कहते हैं ईश्वर को नहीं मानता सांख्य दर्शन। तो ये अनाड़ी लोग हैं जिनको सांख्य पढ़ना नहीं आता और इस तरह की फालतू बात करते। ऐसे बहुत सारे सूत्र हैं, मैंने तो दो आपको नमूने के तौर पे प्रमाण सुनाए। चलिए वापस आते हैं अपने विषय पर। पहला अध्याय इकसठवां सूत्र। तो ये सारे पदार्थ संसार में हैं। अब टोटल कितने हो गए? छब्बीस। छब्बीस में से तीन अनादि, ईश्वर, जीव, प्रकृति, तीन तो अनादि। छब्बीस में से तीन माइनस करो, तेईस बचे, वो वो सृष्टि है, वो कार्य जगत है। ये बनाए गए हैं, ये नष्ट हो जाएँगे। ये सारे तेईस पदार्थ ईश्वर ने सृष्टि के आरंभ में बनाए एक बार, और ये चार अरब बत्तीस करोड़ वर्ष तक चलते रहेंगे। इनकी उम्र इतनी लंबी है। तब जब ये घिस जाएँगे, शक्ति खत्म हो जाएगी, तब ईश्वर अंत में इनको तोड़ेगा। जैसे मनुष्य की आयु सत्तर अस्सी सौ साल है, सौ साल में जाके ये घिस जाता है, खत्म हो जाता है। तो जैसे इस स्थूल शरीर की आयु सौ वर्ष है, ऐसे इन तेईस पदार्थों की आयु चार अरब बत्तीस करोड़ वर्ष। ये है सृष्टि रचना। तो अब इसमें से दिखने वाले तो तीन ही पदार्थ हैं, सिर्फ़ तीन। छब्बीस में से सिर्फ़ तीन। एक पृथ्वी दिखती है आँख से, एक जल, पानी दिखता है नदी में, नाल, नाले में, तालाब में, और एक अग्नि दिखती है। ये माताएँ चूल्हे पर रोटी बनाती हैं, अग्नि दिखती है आँख से। तीन ही तो दिखती हैं बस। वायु यद्यपि है तो स्थूलभूत, फिर भी वो हमारी दृश्य सीमा से बाहर है। हमारी जो देखने की शक्ति है जहाँ तक, उससे वो सूक्ष्म है, इसलिए वो आँख से नहीं दिखती। और जो पांचवा पदार्थ है आकाश, वो भी बहुत सूक्ष्म है, वो भी आँख से नहीं दिखता। आँख से तो तीन ही दिखते हैं बस। फिर भी क्योंकि ये स्थूल कैटेगरी में आते हैं, इसलिए इनको स्थूलभूत बोला जाता है। बाकी अट्ठारह तत्वों की तुलना में ये स्थूल हैं, वो तो इनसे बहुत सूक्ष्म है। तो अब कह रहे थे जो चीज़ दिखती है उसके आधार पर न दिखने वाली चीज़ों का अनुमान कर लो। जैसे धुएँ से अग्नि का अनुमान किया, धुआँ देखा देखा हमने कहीं बिल्डिंग के पीछे, खेतों के, वृक्षों के पीछे कहीं धुआँ उठ रहा था, तो धुआँ देखकर हमने न दिखने वाली अग्नि का अनुमान कर लिया कि यहाँ धुआँ उठ रहा है तो मतलब नीचे अग्नि है। तो ये उदाहरण था। ऐसे ही जो दिखने वाले पदार्थ हैं पंचमहाभूत में से, इनके आधार पर जो न दिखने वाले हैं उनका अनुमान कर लो, अथवा कुछ क्रियाएँ फंक्शन देख करके उसका अनुमान कर लो कि अगर कुछ क्रिया हो रही है तो कोई ना कोई द्रव्य भी होगा, कोई पदार्थ भी होगा जिसमें ये क्रिया हो रही है, अथवा जिसके कारण ये क्रिया हो रही है। इस तरह से अनुमान से जानकारी कर लेनी चाहिए। तो ये बात थी इस प्रसंग में। यहाँ तक ठीक आ गया समझ में? जब पंचमहाभूत बना दिए ईश्वर ने सृष्टि रचना में, अब पंचमहाभूतों से ये स्थूल शरीर बनाया। ये सर से पांव तक जो दिख रहा है, मनुष्य, पशु, पक्षी, कीड़े मकोड़े, वृक्ष, वनस्पतियां हैं, कॉकरोच, बिल्ली, चूहा, मक्खी, मच्छर, शेर, भेड़िया, हाथी, बंदर, ये सारे प्राणी बनाए। ये स्थूल शरीर है, ये पंचमहाभूतों का सम्मिश्रण है। तो आत्मा को एक तो ये अट्ठारह तत्वों का सूक्ष्म शरीर दिया, उसी के लिए बनाए थे, और एक पंचमहाभूत का ये स्थूल शरीर दिया, दो हो गए। और एक और तीसरा शरीर है जिसका नाम है कारण शरीर। क्या नाम? कारण शरीर। वो इन दोनों का कारण है।
इन दोनों शरीरों का रॉ मटेरियल है। जैसे हम बात करते हैं आटा और रोटी। रोटी कार्य वस्तु है और आटा कारण वस्तु है। आटे से रोटी बनी, क्या आटे के बिना रोटी बन सकती है? नहीं बन सकती ना। आटा उसका कारण है, कारण से किसी वस्तु की उत्पत्ति होती है, तो जिसकी उत्पत्ति होती है उसको कार्य कहते हैं। जिस वस्तु से उत्पन्न होता है कोई वस्तु, कार्य वस्तु, उसको कारण द्रव्य कहते हैं, कारण वस्तु कहते हैं। तो जैसे आटे से रोटी बनती है, ईंट पत्थर से मकान बनता है, लोहे से अलमारी बनती है, लकड़ी से फर्नीचर बनता है, ऐसे ही प्रकृति से जगत बनता है। तो प्रकृति को कारण द्रव्य कहेंगे, जगत को कार्य वस्तु, कार्य द्रव्य कहेंगे। अब ये दोनों शरीर, स्थूल शरीर और सूक्ष्म शरीर, ये दोनों किससे पैदा हुए? प्रकृति। इसलिए प्रकृति का नाम कारण शरीर है। कारण शरीर कौन है? प्रकृति। मूल प्रकृति सत्वरजतम, वो इन दोनों का कारण है, उसी से दोनों बने, इसलिए उसको कारण शरीर कहते हैं। तो जब जीवात्मा बंधन में आता है तब तीनों शरीरों का लपेटा लग जाता है उसको, इसके बंधन में फंस जाता है। और जब मुक्ति होगी तो ये तीनों शरीर छूट जाएँगे, तीनों शरीर अलग, आत्मा अलग। इसका नाम है मुक्ति। मुक्ति का अर्थ है छूटना, तीन शरीरों से छूटना, ये मुक्ति है। ठीक हो गया, चलिए आगे चलते हैं। अगला सूत्र देखिए, बासठवां, बोलिए स्थूलात् पंचतन्मात्रस्य। अब पिछले सूत्र में बताया था कि जो धुएँ से अग्नि का हम अनुमान करते हैं, धुआँ दिख रहा है, तो दिखने वाली वस्तु के आधार पर न दिखने वाली वस्तु का हम अनुमान कर लेते हैं कि धुआँ दिख रहा है तो मतलब आग होगी, अग्नि के बिना धुआँ होता नहीं। तो इसी तरह से जैसे धुआँ कार्य वस्तु है और उसका कारण क्या है? अग्नि। तो कार्य को देखकर कारण का अनुमान कर लिया। आपने रोटी देखकर आटे का अनुमान कर लिया कि ये रोटी तो मक्की के आटे की बनी है, ये रोटी ज्वार के आटे से बनी है, ये रोटी बाजरी के आटे से बनी है। तो रोटी देखकर उसके कारण का, आटे का हम अनुमान कर लेते हैं। तो ऐसे कह रहे हैं पंचमहाभूत को देख के इसके कारण का अनुमान कर लो। जैसे आटे के बिना रोटी नहीं बन सकती, तो क्या किसी कारण द्रव्य के बिना पंचमहाभूत बन जाएगा? नहीं बनेगा।
तो कार्य को देखकर उसके कारण का अनुमान होता है। तो ये सूत्र कह रहा है, स्थूलात पंच तन्मात्रस्य। स्थूल वस्तु को देखकर, स्थूल वस्तु को देखने से उसके कारण पंच तन्मात्राओं का अनुमान कर लेना चाहिए। जैसे रोटी को देखकर आटे का अनुमान आप कर लेते हैं। ठीक है तो एक स्टेप हो गया। पंच महाभूत कार्य वस्तु पाँच तन्मात्राएँ उसका कारण। कार्य को देखकर उसके कारण का अनुमान कर ले। फिर आगे चलते हैं। अब छोटे छोटे सूत्र हैं। अब मुख्य तो यही इकसठवां सूत्र था, जिसमें खूब लंबी बात हुई हमारी। तन्मात्राएँ बनी, अहंकार बना, ये बना, वो बना। अब इन्हीं बातों को आगे पीछे घुमा घुमा करके पक्का करेंगे। कार्य से कारण का अनुमान होता है। अभी ये प्रक्रिया चल रही है। कार्य को देखकर कारण का अनुमान करते हैं। जैसे धुएँ को देखकर अग्नि का, रोटी को देखकर आटे का, कपड़े को देखकर धागे का। अगर कपड़ा सूती है तो धागा कैसा होगा? सूती होगा। तो धागे का अनुमान कर लिया कि ये कैसे धागों से बना है कपड़ा। कपड़ा रेशमी है तो धागे कैसे होंगे? रेशमी। तो यहाँ प्रक्रिया ये चल रही है, स्थूल को देखकर उसके सूक्ष्म तत्व का कारण द्रव्य का अनुमान कर रहे हैं। तो इसी प्रक्रिया से बताया पंच महाभूत स्थूल है। स्थूल को देखकर इसके कारण पंच तन्मात्राओं का सूक्ष्म तत्वों का अनुमान कर लो कि इसका वो कारण है। बस अब इसी बात को आगे पीछे घुमाएँगे और अच्छी तरह उसको पक्का करेंगे। अगला सूत्र देखिए, तिरसठ, बोलिए, बाह्य अभ्यंतराभ्याम तैश्च अहंकारस्य। इकसठवें सूत्र में बताया था अहंकार से सोलह चीजें बनी, वो कारण से कार्य था, अब उल्टे चल रहे हैं, कार्य से कारण। ये सोलह चीजें कार्य हैं। तो सूत्र में देखिए क्या लिखा है, बाह्य आभ्यंतराभ्याम, बाह्य इंद्रियाँ और आंतरिक इंद्रिय, इन दोनों के द्वारा, और तेईस और पाँच तन्मात्राओं के द्वारा, ग्यारह और पाँच सोलह हो गई। ये सोलह कार्य वस्तुएँ हैं। तो सोलह कार्य वस्तुओं को देखकर जानकर उसके कारण का अहंकार का अनुमान कर लें कि ये सोलह चीजें कार्य वस्तु हैं तो इनका भी कोई कारण होगा, कारण के बिना कार्य नहीं बनता। ठीक है ना, उल्टे चल रहे हैं हम। स्थूल भूतों से तन्मात्राओं का अनुमान किया, तन्मात्राओं से और ग्यारह इंद्रियों से, सोलह चीजों से उसके कारण अहंकार का अनुमान किया। इस तरह से जानकारी कर लेनी चाहिए। जो चीजें सूक्ष्म हैं, जो आंख से नहीं दिखती, इस तरह से उनको जानना चाहिए अनुमान प्रमाण से।
अब अगला सूत्र चौसठवां, बोलिए, तेन अंतःकरणस्य। तो ये अहंकार तक पहुँचे थे पिछले सूत्र में। तेन उस अहंकार से अंतःकरण अंतःकरण उसके कारण द्रव्य का, अहंकार का कारण द्रव्य कौन था? महतत्व। तो महतत्व का अनुमान कर लें। अहंकार कार्यवस्तु है, उसका कारण है महतत्व। तो अहंकार को जानने के बाद अहंकार के कारण का भी अनुमान कर लीजिए अंतःकरण से। अब यहाँ पर एक शास्त्र की शैली होती है, वो समझ लीजिए। यहाँ शब्द लिखा है अंतःकरणस्य। तो अंतःकरण, वैसे तो अंतःकरण का मतलब है जो शरीर के अंदर काम करते हैं। अंतःकरण, अंदर काम करने वाले साधन, करण साधन। जो साधन बाहर काम करते हैं वो बाह्यकरण, जो अंदर काम करते हैं वो अंतःकरण। तो अंतःकरण तो तीन है, बुद्धि, अहंकार और मन, ये तीन अंतःकरण। आपने नाम तो चार सुने होंगे, एक चित्त भी सुन रखा है, अंतःकरण चतुष्टय ऐसा बोलते हैं। तो नाम चार हैं, संख्या में वस्तुएँ तीन हैं, संख्या में कितनी? तीन, और नाम है चार। एक वस्तु के दो नाम हैं, वो वस्तु है मन। मन एक तो नाम है उसका मन, और दूसरा नाम है चित्त। चित्त और मन ये दो नाम एक ही वस्तु के हैं। तो यहाँ दो नाम एक वस्तु के और अहंकार दूसरी वस्तु और बुद्धि तीसरी, तीन वस्तु हो गई, अंतःकरण तीन है। अब सूत्र में कह रहे हैं तेन अंतःकरणस्य, अहंकार से अंतःकरण का अनुमान कर लो। अब यहाँ लोगों को शास्त्र परंपरा समझ में नहीं आती, फिर वो झगड़ा करते हैं, फेसबुक पे खूब लड़ाई करते हैं, बात को आता नहीं समझना, <laughs> काम का उल्टा सीधा बोलते रहते हैं। तो कोई यहाँ पे आरोप लगाएगा साहब अंतःकरण तो तीन है, अंतःकरण तो तीन है, तो यहाँ तो हम उस क्रम से चल रहे हैं, तो अहंकार से तो तीन का तो अनुमान नहीं होगा, उससे तो केवल एक का होगा, बुद्धि का होगा, क्योंकि उसका कारण तो महतत्व है, बुद्धि है, तीन तो है नहीं। फिर यहाँ अंतःकरण क्यों लिखा है? ऐसा लोग आरोप लगाते हैं, बात को समझे बिना।
तो यहाँ टेक्निकल बात है समझने की। जो बात कही गई वो सत्य है या नहीं? हाँ, क्या बोला, दोहराइए। हाँ, जो बात कही गई वो सत्य है या नहीं है, ये देखना। ये कहा कि तेन अंतःकरणस्य, अहंकार से अंतःकरण की जानकारी कर लो अनुमान लगा के। अब यहाँ अंतःकरण तीन में से एक अंतःकरण है बुद्धि, और ये बात बुद्धि पे लागू हो रही है कि अहंकार का जो कारण है, उपादान कारण है, वो बुद्धि है। तो अब देखना यह है क्या बुद्धि जो है वो अंतःकरण है या नहीं है, है ना? तो फिर ठीक कहा उसने, गलत क्या कहा? अंतःकरण का अनुमान होता है और अंतःकरण में एक बुद्धि भी है। यहाँ प्रसंगानुसार तीन में से एक अर्थ ग्रहण करेंगे, केवल बुद्धि, दो को छोड़ देंगे क्योंकि वो लागू नहीं होता। अर्थ करते समय बहुत बुद्धिमत्ता चाहिए, बहुत सारे नियम होते हैं, उन नियमों से अर्थ किया जाता है। अब वो सारे नियम जिसको नहीं पता वो मार खाएगा, फिर वो चौवन में से गलती करेगा। <laughs> जो न्याय दर्शन में चौवन गलतियां बताई थी उसमें से कहीं ना कहीं गलती करेगा वो। एक और उदाहरण देता हूं जिससे आपको ये बात और ज़्यादा समझ में आएगी। एक व्यक्ति ने कहा, भाई भूख लग रही है, क्या करूं? भूख लग रही है, क्या करूं? तो दूसरे ने कहा, रसोई में जाओ, दाल रोटी सब्जी रखी है, खा लो। तो दूसरा, एक तीसरा और पड़ोस में बैठा था, उसको खुजली हुई, उसने खंडन शुरू कर दिया, बोला दाल रोटी सब्जी खा लो। क्यों? दाल रोटी से ही भूख मिटती है, चावल से नहीं मिटती। पहले दूसरे व्यक्ति ने क्या कहा था, रोटी रखी है खा लो, दाल सब्जी भी है रोटी भी है, तो रोटी खा लो, आपकी भूख मिट जाएगी। तो तीसरा जो पड़ोस में बैठा था उसने खंडन शुरू कर दिया खाम खा, बोला क्यों चावल से भूख नहीं मिटती है? अब इसका खंडन सही है या गलत है? गलत है ना। ये जो इसने खंडन किया ये गलत किया। इसने ये कब कहा था कि केवल रोटी से भूख मिटती है? ये कब कहा था? जब तक वो ये वाक्य ना बोले कि केवल रोटी से ही भूख मिटती है, तब बोलो कि चावल से भी तो मिटती है, तब उसकी बात में दोष आ रहेगा। पर जब उसने ये तो कहा ही नहीं कि सिर्फ रोटी से भूख मिटती है, उसने तो भूख मिटाने के कई साधन है, उनमें से एक का नाम लिया रोटी, कि जाओ रोटी खा लो, रोटी रखी है रसोई में, रोटी खा लो, भूख मिट जाएगी। तो इसमें कोई आपत्ति नहीं है, कोई दोष नहीं है, क्योंकि ये बात सत्य है, उस पर लागू होती है।
जब वो ये सीमा बाँध दे, केवल रोटी से ही भूख मिटती है, तब दोष आएगा। तब बोल सकते हैं कि चावल से भी मिटती है, आपका हेतु अधूरा है, कथन आपका अधूरा है। <laughs> आई बात पकड़ में। <laughs> तो अगर ये कहा जाए कि एक ही अंतःकरण है, तब तो खंडन करो। तो इसने ये थोड़ी सीमा बांधी है कि एक ही अंतःकरण है। सूत्रकार कह रहे हैं, अहंकार से अंतःकरण का ज्ञान होता है, उससे अनुमान कर लो। तो अंतःकरण तीन है, तीन में से जिस पे बात लागू होती है वो वो अर्थ ले लो। तो बुद्धि पर बात लागू होती है, बुद्धि अंतःकरण है, और हम अहंकार से बुद्धि का अनुमान कर लेंगे उसके उपादान कारण का, कोई समस्या नहीं। तो ये सावधानी रखनी चाहिए। वाक्य का अर्थ करते समय एक तो सत्यार्थ प्रकाश में चार बातें बताई भूमिका में। आकांक्षा, योग्यता, आसक्ति, तात्पर्य, चार बात तो ये ध्यान रखनी चाहिए। और वाक्यार्थ करते समय मीमांसा दर्शन, उसमें करीब करीब एक हज़ार कानून बताए हैं। एक हज़ार। वो सारे कानून दिमाग में होने चाहिए, तब जाके वाक्य का अर्थ ठीक होता है। हाँ, तब वो ठीक समझ पाएगा कि मैं कहीं गलती तो नहीं कर रहा। <laughs> इतना मजाक थोड़ी है शास्त्र का अर्थ करना। अभी व्याकरण शास्त्र अलग है, वो तो मैंने बात ही नहीं छेड़ी। ग्रामर, व्याकरण शास्त्र में किस शब्द का किस धातु का क्या अर्थ है, वो एक अलग लंबा चौड़ा विषय है, वो भी जानकारी होनी चाहिए। मीमांसा दर्शन की जानकारी होनी चाहिए, वहाँ पर वो उल्टे उल्टे अर्थ करते हैं लोग। और ये वक्ता के अभिप्राय आदि जो वो चार बातें हैं, वो वो जानकारी होनी चाहिए, तब जाके व्यक्ति वक्ता के अभिप्राय को ठीक ठीक समझता है। अब लोग इतनी पढ़ाई करते नहीं, इतना चिंतन करते नहीं, इतना अभ्यास करते नहीं, बस उल जलूल खंडन करते जाते हैं। अभी पिछले दिनों फेसबुक पे चलता था ना हमारा झगड़ा रगड़ा, <laughs> ऐसे अनाड़ी लोग खंडन किए जा रहे हैं बिना बात के, बिना सिर पैर के, शास्त्र का उनको पता नहीं। <clears throat> एक नमूना बताता हूँ मीमांसा दर्शन का, उससे आपको पता चलेगा कि वाक्यार्थ करते समय कितनी सावधानी रखनी पड़ती है। एक घटना सुनाता हूँ। एक समय की घटना थी, एक व्यक्ति ने शनिवार रात को दही जमाई। ठंड के दिन थे, दिसंबर जनवरी का महीना, और मान लो उत्तर भारत का स्थान है, यहाँ तो ठंड कम पड़ती है, वहाँ अच्छी पड़ती है, दिल्ली की तरफ, दिल्ली पंजाब हरियाणा। तो मान लीजिए दिसंबर जनवरी का महीना है, ठंड का मौसम है, शनिवार की रात है, उसने रात को दही जमाई, ये सोचकर कि कल संडे है, छुट्टी है, अपना कढ़ी बना के खाएँगे, इसलिए दही जमाई। अब ठंड ज़्यादा थी, सुबह उठकर देखा तो दही जमी नहीं, थोड़ी कच्ची थी, उसको और थोड़ी गर्मी चाहिए तब जाके पकेगी।
तो फिर उसने सोचा भी इसको धूप में रख देते हैं दही को, थोड़ा गर्मी लगेगी तो दो एक घंटे में पक जाएगी, सही हो जाएगी। तो नौ बजे उसने छत पर दही रख दी और फिर सोचा भाई यहाँ छत पे रखी है तो कौवा आएगा, वो दही खाएगा, हमारी दही खराब कर देगा और मुझे बाज़ार जाना है, बेसन लाना है, बेसन भी ख़त्म है। तो उसने अपने बेटे से कहा, आठ नौ साल का, दस साल का बच्चा था, दस साल के बच्चे को बोला, बेटा तुम यहाँ बैठो और ज़रा कौए का ध्यान रखना, कौआ दही ना खा जाए, मैं अभी ज़रा बेसन लेके आता हूँ। क्या बोला? कौए का ध्यान रखना, वो दही ना खा जाए और मैं अभी बेसन लेके आता हूँ बाज़ार से। तो वो बच्चे को बिठा गया, बच्चे ने कहा ठीक है पिताजी, मैं कौए को बिल्कुल नहीं खाने दूंगा। <laughs> और वो चला गया बाजार, बेसन लेकर आया तो देखा अरे दही कहाँ गई? तो दही पूछा पिताजी ने, अरे दही कहाँ गई, दही तो खा लिए, बर्तन तो खा लिए। बोला दही तो बिल्ली खा गई है। पीछे से बिल्ली आई तो बिल्ली दही खा गई। तो पिताजी ने कहा बेटा मैंने तुम्हें कहा तो था कि दही की रक्षा करना। तो बच्चे ने कहा आपने तो पिताजी ये कहा था कौए से रक्षा करना, बिल्ली से रक्षा करना ये कब कहा था? आपने तो कहा था कौए से रक्षा करना, कौआ आया मैंने उड़ा दी, उड़ा दिया कौए को, कौआ दोबारा आया मैंने फिर उड़ा दिया, तीसरी बार आया फिर उड़ा दिया, तीन बार कौआ आया मैंने तीन बार उड़ा दिया, आपने जो कहा मैंने पूरा किया। फिर जब बिल्ली आई तो वो खा गई, तो मैं, मैं बिल्ली को क्यों रोकता? आपने कब कहा था कि बिल्ली को रोकना? तो बच्चे का जवाब ठीक है या गलत है? गलत है ना। उसने अपने पिताजी का वाक्य ठीक से नहीं समझा। पिताजी का ये तात्पर्य था कि कौए से तो दही को बचाना और बिल्ली को खिला देना, क्या ये मतलब था? नहीं था ना, उसने गलत समझा। ऐसा ये एक कानून है, वाक्यार्थ को समझने के लिए एक कानून है। इस कानून में क्या संदेश है कि जब ये कहा जाए कि कौए से दही को बचाना, तो इसका अर्थ केवल कौए तक सीमित नहीं है। कौए से बचाना, कुत्ते से बचाना, बिल्ली से बचाना है, और जो भी प्राणी इसको खराब करे सबसे बचाना। कौआ तो केवल एक उदाहरण मात्र है। बात पकड़ में आई ना? तो ये व्यवहार की बात है, आपको भी रोज काम आती है तो आपने अच्छी तरह समझ ली। कौए से दही की रक्षा करना, इसका मतलब केवल कौए से नहीं है। कौआ तो एक एग्जाम्पल है। कौआ हो, कुत्ता हो, बिल्ली हो, कोई भी प्राणी हो, सबसे इसकी रक्षा करना, ये तात्पर्य था।
तो ऐसे ऐसे लगभग एक हज़ार कानून है वाक्यार्थ को समझने के लिए। अब जिसको वो कानून नहीं मालूम, वो उल्टे सीधे, उल्टा सीधा समझेगा और खंडन करेगा। इसलिए लोग ऐसी बातों का खंडन करते हैं कि यहाँ तो लिखा है तेन अंतकरण से, अंतकरण तो तीन है और तीन का तो अनुमान हो ही नहीं रहा, यहाँ तो एक का हो रहा है, फिर अंतकरण क्यों लिखा है? यदि वो अंतकरण ना हो तब तो आपत्ति उठाओ कि ये क्यों लिखा है, वो अंतकरण तो है ही नहीं, जबकि वो अंतकरण है, है तो ठीक है, सही है। तो इस तरह से वाक्यार्थ को समझना पड़ता है, वक्ता के तात्पर्य को समझना पड़ता है, तब जाके शास्त्र का अर्थ ठीक समझ में आता है। तो जो इस तरह गुरु शिष्य परंपरा से नहीं पढ़ते अथवा गलत सिद्धांत बना लेते हैं और फिर अपने मनमाने अर्थ निकालते हैं, वो भटकते हैं और दुनिया को भटकाते हैं। इसी वजह से दुनिया में सैकड़ों संप्रदाय चल रहे हैं। ये इसी वजह से चल रहा है कि वेदों को गुरु शिष्य परंपरा से पढ़ना छोड़ दिया, परंपरागत पढ़ना छोड़ दिया, शास्त्रों का अध्ययन छोड़ दिया, व्याकरण का अध्ययन छोड़ दिया, दर्शनों का मीमांसा आदि का अध्ययन छोड़ दिया, इसलिए मार खा रहे। तो ये थोड़ी प्रासंगिक बात थी, मैंने सुना दी। बोलिए। हाँ, कपिल मुनि, हाँ हाँ पता था। आप सीए का सिलेबस सरल बना दो, बना देंगे हैं? <laughs> क्यों, अब क्या हुआ? तो मैं भी आरोप लगाऊँगा, सीए का सिलेबस इतना हैवी क्यों बनाया? ये बैठे सामने सीए, इनसे पूछो, सीए का सिलेबस जानबूझ के हैवी बनाया गया या वो है ही ऐसा? है ही ऐसा। तो सांख्य दर्शन है ही ऐसा। ये आरोप गलत है कि कपिल मुनि ने इतना हैवी क्यों बनाया, बिल्कुल नहीं बनाया, वो है ही ऐसा। ये दर्शन है, सूक्ष्म विषय है, कठिन है। जैसे तीसरी चौथी कक्षा बच्चे को एमएससी की बात समझ में नहीं आएगी, उसका सिलेबस ऊँचा होता है, उसके लिए बुद्धि चाहिए। स्टेप बाय स्टेप बच्चे पढ़ते हैं, तब जब एमएससी के लेवल पर पहुँचते हैं तभी वो बात समझेंगे। तो इस बात को ध्यान में रखें, वो विषय जानबूझकर कठिन नहीं बनाया गया, वो विषय है ही ऐसा। हमको अपनी योग्यता बढ़ानी पड़ेगी। तीसरी चौथी से पांचवी छठी सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, योग्यता बढ़ती जाएगी, आईक्यू बढ़ता जाएगा, तब जाके ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन की बात भी समझ में आएगी। तो ये तो कॉलेज के सब्जेक्ट है, फिलोसॉफी, दर्शन शास्त्र, तो इस प्रकार से जानना चाहिए। हाँ जी बोलिए।
हम्म। हाँ जी। हम्म हम्म। हाँ जी हाँ जी। शब्द शब्द एक अलग चीज़ है। शब्द का एक शास्त्र है, उसको बोलते हैं व्याकरण। क्या बोलते हैं? व्याकरण का नाम है शब्द शास्त्र। उसका टेक्निकल नाम है शब्द शास्त्र। वो शब्दों की व्याख्या करता है। शब्द कैसे बना? गच्छति। फॉर एग्जाम्पल उदाहरण है गच्छति एक शब्द है संस्कृत में। अब ये कैसे बना गच्छति? गच्छति, गच्छतः, गच्छन्ति, गच्छसि, गच्छथः, गच्छथ, गच्छामि, गच्छावः, गच्छामः। ये जो रूप चलते हैं ना तो ये कैसे बना, इसकी व्याख्या करेगा शब्दशास्त्र, व्याकरण। वो बताएगा गम धातु है। गच्छति में धातु कौन सी? गम। धातु मतलब वर्ब। जैसे आप अंग्रेजी पढ़ते हैं उसमें वर्ब्स होती हैं। गो, ईट, ड्रिंक, ये वर्ब्स हैं। फिर उसके रूप बनते हैं। Go, went, gone, eat, ate, eaten, इस तरह से उसके अपने रूप चलते हैं। तो ऐसे ही संस्कृत व्याकरण में गम धातु है, उसका लट लकार है वर्तमान काल, प्रथम पुरुष, एक वचन, गच्छति। तो ये सारे शब्दों को समझना हो, कौन सा शब्द क्रिया शब्द है, कौन सा शब्द संज्ञा शब्द है, नाउन है, प्रोनाउन है, वर्ब है, क्या है, ये शब्दों को समझने के लिए बड़ा शास्त्र है जिसका नाम है व्याकरण शास्त्र। ये तो शब्दों को समझने के लिए। फिर अर्थ, उसको अर्थ को समझने के लिए व्याकरण के अंदर एक सेक्शन है जो अर्थ को बताता है, वो भी व्याकरण में ही आता है, शब्दों के अर्थ समझना। अब अर्थ का मतलब इसके बहुत सारे मीनिंग है, अर्थ के मतलब भी बहुत सारे मीनिंग है। एक तो होता है जैसे हम बोलते हैं भाई हवा, हवा का मतलब क्या? वायु। हवा, वायु, पवन, समीर, तो ये हवा का अर्थ है वायु, ऐसे हम बोलते हैं। तो ये जो अर्थ है ये वास्तव में उसका शब्दांतर है। हाँ, एक शब्द के साथ इक्विवेलेंट दूसरा शब्द रख दिया, हवा के इक्विवेलेंट रख दिया वायु, पवन कह दिया। तो ये हम कह तो रहे हैं ये हवा का अर्थ है, वास्तव में वो शब्दांतर है। व्याकरण की भाषा में वो अर्थ है, दर्शन की भाषा में ये अर्थ नहीं है ना। दर्शन में अर्थ का मतलब कुछ और है। <laughs> हाँ, जैसे गऊ का उदाहरण है, योग दर्शन में आता है ना, तो वहाँ दर्शन शास्त्र में अर्थ का मतलब होता है वस्तु, जिस वस्तु के लिए वो शब्द का प्रयोग किया गया। जैसे उदाहरण के लिए ये क्या है? पेन। मैं मुँह से बोलता हूँ पेन, ये शब्द है जो मैंने मुँह से बोला, ये क्या है? ये शब्द है। और ये वस्तु जिससे लिखते हैं हम, ये अर्थ है, ये है अर्थ। अर्थ मतलब वस्तु, जिस वस्तु के लिए हमने पेन शब्द का इस्तेमाल किया, पेन का प्रयोग किया इस वस्तु के लिए। माइक्रोफोन, ये शब्द है, ये अर्थ है, इसके लिए हमने माइक्रोफोन शब्द बोला। पुस्तक मुँह से बोला, ये शब्द है, उसका अर्थ ये है, ये सामने जो रखी है किताब जिसको हम खोल के पढ़ते हैं, वो अर्थ है। तो ईश्वर मुँह से बोला, ये शब्द है, और जो सारी सृष्टि को बनाता है वो अर्थ है। हाँ, वो पदार्थ जिसके लिए मैंने ईश्वर शब्द का प्रयोग किया, जिस तत्व के लिए प्रयोग किया, वो है अर्थ। ठीक है, चलो ये प्रासंगिक प्रश्न था, उत्तर दे दिया मैंने। तो ये लंबी चौड़ी बातें हैं, व्याकरण शास्त्र को पढ़ना पड़ता है। उसके बाद फिर वेदों के लिए एक और शास्त्र है स्पेशल, निरुक्त, उसको पढ़ना पड़ता है। फिर निरुक्त में बहुत सारी बातें आती हैं वैदिक शब्दों को समझने के लिए, उस पर कुछ खास नियम लागू होते हैं। तो व्याकरण को पढ़ना, निरुक्त को पढ़ना, फिर छह दर्शन को पढ़ना, फिर वक्ता के तात्पर्य को समझना, बहुत बुद्धि लगाना, इतने हजारों नियम लागू होते हैं तब जाके शास्त्र समझ में आता है, ऐसे नहीं आता। तो अनाड़ी लोग जो इन चीज़ों को नहीं जानते वो ऐसे ही खंडन शुरू कर देते। खंडन करना चाहिए, मैं खंडन का विरोधी नहीं हूँ, पर खंडन तमीज़ से करना चाहिए, ढंग से करना चाहिए। आप जिस गलती को बताना चाहते हैं, गलती तो बताओ, गलती तो बताई नहीं आपने, छल का प्रयोग कर रहे हैं। आप गलती बताने का अधिकार आपको तब मिलता है जब आपको वो न्याय दर्शन में बताई चौवन गलती मालूम हो, आपके दिमाग में होनी चाहिए सारी चौवन गलतियाँ। तीन प्रकार का छल बोलिए, पाँच प्रकार का हेत्वाभास, चौबीस प्रकार की चालाकी, बाईस प्रकार के निग्रह स्थान। ये चौवन प्रकार की गलतियाँ आपके दिमाग में होनी चाहिए। और जब सामने वाला व्यक्ति चौवन में से कोई एक गलती करे तब बोलो कि आपने चौवन में से इस जाति का प्रयोग किया, बताना पड़ेगा ये गलती की। ऐसे ही कुछ भी बोल देना ये खंडन नहीं होता, ये तो पागलपन और मूर्खता की बात।
तो जिसको ये चौवन गलतियाँ मालूम है उसको अधिकार है खंडन करने का, और उसको बताना पड़ेगा कि आपने चौवन में से ये गलती की है। फिर वो सामने वाला भी जानता होगा, अगर वो नहीं जानता तो वो समझ नहीं पाएगा कि क्या गलती बताई। <laughs> उसको भी चौवन गलती मालूम होनी चाहिए, तब तो समझेगा ना। जिसने कॉमर्स पढ़ी है और वो अकाउंट्स बनाता है, आप कहोगे यहाँ ट्रायल बैलेंस में आपने ये गलती की, तो उसको ट्रायल बैलेंस तो पता होना चाहिए ना कि ट्रायल बैलेंस क्या होता है और कहाँ मैंने कहाँ गलती की, क्या गलती की, कहाँ एंट्री गलत की, वो तो पता तो होना चाहिए, तभी तो समझ आएगी। तो उसको कैश बुक का पता होना चाहिए, लेजर का पता होना चाहिए, ट्रायल बैलेंस का पता होना चाहिए, बैलेंस शीट का पता होना चाहिए, तब आप गलती बताएँगे तो वो समझ में आएगी कि हाँ साहब ये गलती की। अब कॉमर्स पढ़ी नहीं, ना ट्रायल बैलेंस का पता, ना लेजर का पता है, ना जर्नल एंट्री का पता, ना कैश बुक का पता, ना बैलेंस शीट का, और आप बताते रहो उसके पल्ले नहीं पड़ेगा क्या गलती बता रहे। तो जो भी लोग बातचीत करते हैं, सावधान, ध्यान से सुनना, जो भी लोग बातचीत करते हैं उनको चौवन गलतियों का पता होना चाहिए। पहले न्याय दर्शन पढ़ो, <laughs> तब तक बोलना खतरे वाला है। हाँ, दोनों में योग्यता होनी चाहिए, दोनों को चौवन गलती मालूम होनी चाहिए, फिर बात करो, तब देखना मजा आएगा। मैं और मेरे गुरुजी स्वामी सत्यपति जी महाराज, हम दोनों इस न्याय दर्शन में एक्सपर्ट थे। अब गुरुजी नहीं रहे इसलिए मैं थे बोल रहा हूँ, चले गए गुरुजी। जब वो जीवित थे तो हम दोनों इस न्याय विद्या को बहुत बढ़िया जानते थे <clears throat> और दोनों चौवन गलतियों से बच के बात करते थे। वो भी जानते थे और मैं भी जानता था। दोनों इतनी बढ़िया साफ सुथरी बातचीत करते थे। तो गुरुजी कहते थे मुझे जितना आनंद आपके साथ बात करने में आता है उतना किसी के साथ नहीं आता। ये ये सब नालायक लोग हैं, <laughs> इनको गलतियों का पता ही नहीं, और सारा दिन गलतियां करते रहते। तो मुझसे बात करते थे, बड़े खुश होते थे, बोले आपसे बात करने का आनंद आता है कि आप चौवन गलतियों से बचकर बोलते हैं। तो जिसको गलती नहीं मालूम तो गलती तो करेगा, अनजाने में करेगा, और जो दुष्ट बेईमान है वो जानबूझ के करेगा। तो कई लोग कहते साहब ये तो हमें तो पता ही नहीं था, ये तो अनजाने में हो गई। अरे तो अनजाने में हुई तो क्या वो गलती गलती नहीं है?
आपका हाथ गर्म तवे पर लग जाए खाना बनाते समय गलती से तो क्या हाथ नहीं जलेगा? जलेगा ना, चाहे जानबूझ के रखो चाहे अनजाने में रखो, हाथ तो जलेगा। तो गलती चाहे जानबूझ के करो चाहे अनजाने में करो, गलती तो गलती है, उसका दंड तो मिलेगा। जैसे गलती से तवे पर हाथ रख दिया तो हाथ जलेगा, उसका नुकसान तो होगा। ऐसे ही गलती जानबूझ के करेंगे तो ज़्यादा दंड मिलेगा, अनजाने में गलती करेंगे तो दंड कम मिलेगा। ये तो ठीक है, लेकिन दंड तो मिलेगा। गलती की आपने, इसलिए सोच समझ के बोलो, कम बोलो। इसलिए गुरुजी कहते थे कम बोलो, नाप तोल के बोलो, पहले चौवन गलतियों से फिल्टर करो अपनी बात को, चेक करो कि मैं गलती तो नहीं कर रहा, चौवन में से कोई गलती तो नहीं आ रही, पूरा चेक करो और फिर बोलो। और नहीं आता तो चुप रहो, चुपचाप सुनो और सीखो। यही बात स्वामी दयानंद जी कहते थे, जब तुम्हें शास्त्र पढ़ना समझना नहीं आता तो क्यों बोलते हो? नहीं आता समझ में तो चुपचाप सुना करें, ऐसा लिखा उन्होंने एक जगह पर। चुपचाप पढ़ा करें और सुना करें, बोलना नहीं। बोलना बहुत खतरे वाला काम है। एक वो कहावत आपने सुनी होगी, बंद मुट्ठी तो लाख की और खुल गई तो, हाँ, तो जब तक आपका मुंह बंद रहेगा ना तब तक आपकी कीमत लाख रुपया है। <laughs> और मुंह खुलते ही देखना सारी पोल खुल जाएगी, सब पता चल जाएगा कि कितनी बुद्धि है इस आदमी में। तो जैसे हम ये सांख्य पढ़ रहे हैं, ऐसे न्याय को भी पढ़ना चाहिए, उसको भी पढ़ेंगे आगे, फिर समय मिलेगा उसको भी पढ़ेंगे। न्याय दर्शन ज़रूर पढ़ना चाहिए। न्याय दर्शन की जीवन में इतनी कीमत है जितनी आपके शरीर में आंख की। न्याय दर्शन की जीवन में कितनी कीमत है? जितनी आपके शरीर में आंख की कीमत समझते हैं आप? एक दिन दो घंटे आंख पे पट्टी बांध लो, पता चल जाएगा आंख की कीमत क्या है। दो घंटे सिर्फ आंख पे पट्टी बांध के सारे काम करो तो पता चल जाएगा आंख की कितनी कितनी कीमत है इसकी, कितना मूल्य है। तो न्याय दर्शन हमारे जीवन में आंख का काम करता है और योग दर्शन पैर का काम करता है। तो जो न्याय नहीं जानता वो सूरदास है, जगह जगह ठोकर खाएगा, ये चौवन गड्ढे में गिरेगा, कहीं ना कहीं गिरेगा। तो सारा दिन लोग गलतियां करते रहते हैं क्योंकि वो न्याय पढ़ते नहीं, उनको पता नहीं कि कहाँ कहाँ गलती हो रही है। और मैं जानता हूँ वो सारी गलतियाँ, तो मैं लोगों की बातें सुनता रहता हूँ और अपने मन में हंसता रहता हूँ, क्योंकि मुझे तो पता चलता है ना कहाँ गलती कर रही है। मुझे तो पता चलता है किसने कहाँ गलती की, कहाँ छल का प्रयोग किया, कहाँ जाति चालाकी की, कहाँ गलत सलत उत्तर दिया। एक बहुत कॉमन गलती है, जब व्यक्ति दो व्यक्ति बात करते हैं तो हर एक में ईगो तो होती है।
अपमान सहना तो कोई चाहता नहीं। जब बात करते हैं तो एक की बात कट गई, जब कट गई तो उसको हर्ट होता है अंदर से, हैं, कष्ट होता है कि मेरी बात तो कट गई, मैं तो हार गया। अब ये उसको सहन नहीं होता, वो हार स्वीकार नहीं करना चाहता और फिर घोटाला करता है। जैसे ही बात कटेगी टॉपिक बदल देगा। ये सबसे कॉमन गलती है जो बहुत लोग करते हैं, लगभग सारे ही करते हैं। कोई जानबूझ के करते हैं, कोई अनजाने में करते हैं, वो टॉपिक बदलते हैं। अगर दो व्यक्ति न्याय दर्शन जानते हों, चौवन गलतियां जैसे मैं और मेरे गुरुजी जानते थे, तो हम बढ़िया फर्स्ट क्लास बात करते थे और पाँच मिनट में फैसला हो जाता था कौन सी चीज़ कैसी है। सत्य का निर्णय करने में देर नहीं लगती, पर उसकी योग्यता तो होनी चाहिए ना सत्य की खोज करने की। पता तो हो कि हाँ इस इस तरह की गलती है तो हमें उससे बच के बोलना है, तो पाँच मिनट में सच्चाई का निर्णय हो जाएगा। तो दो व्यक्ति अगर वादी प्रतिवादी बहस करते हैं, बातचीत करते हैं और दोनों को चौवन गलती मालूम है और दोनों ईमानदार हैं, हाँ ये बात ध्यान रखना, <laughs> ईमानदार होने चाहिए। कई लोग चौवन गलतियां समझते हैं, पढ़ते हैं, पर वो ईमानदार नहीं है, बेईमान है, फिर वो जानबूझ के घोटाला करते हैं, बात को लंबा खींचते हैं, इधर उधर घुमाते रहते हैं। तो यदि दो व्यक्ति ईमानदार हों और चौवन गलतियों को जानते हों और सच्चाई से बात करें तो पाँच मिनट में सही और गलत का फैसला हो जाएगा, कोई लंबा देर नहीं लगती है। और नहीं जानते तो ठीक है, फिर वो टाइम बर्बाद करते रहते हैं, इधर वो चौवन में से कोई ना कोई गलती करते रहते हैं। अगर दोनों ईमानदार हैं तो दो ही व्यक्ति मिलकर सही और गलत का फैसला कर सकते हैं। वादी प्रतिवादी दोनों ईमानदार हैं, दोनों सत्यग्राही हैं, हठी अड़ियल नहीं है, छली कपटी नहीं है, बेईमान नहीं है, तो वो दोनों मिलकर सही गलत का फैसला कर सकते हैं। पर कहीं कहीं ऐसा होता है व्यक्ति के दिमाग में ये बैठता है, बैठ जाता है कि मैं ठीक हूँ, वो बेईमान भी नहीं है, है भी ईमानदार, पर अविद्या के कारण वो ये मानता है मैं इतने तीस साल से मानता चला आ रहा हूँ, मैं गलत कैसे हो सकता हूँ, मैं तो ठीक ही हूँ, मैं तीस साल से ये बात मान रहा हूँ, क्या मैं बेवकूफ़ हूँ कि मैं तीस साल से इतनी भारी गलती कर रहा हूँ क्या? तो कभी-कभी ऐसी बात भी अटकती है। जब ऐसी अटक जाए तो फिर तीसरा न्यायाधीश चाहिए। दो व्यक्ति वादी प्रतिवादी अटक गए किसी बात पर, भले ही वो ईमानदार हैं, फिर भी कभी जब अटक जाते हैं तो फिर उनका निर्णय करने के लिए तीसरा व्यक्ति चाहिए जो दोनों की बात सुनेगा। वो भी चौवन गलतियों में एक्सपर्ट होना चाहिए, उसको भी पता होना चाहिए चौवन गलतियां कैसी हैं, कौन कौन सी हैं। अब दो में से जो भी व्यक्ति गलती करेगा वो तुरंत पकड़ेगा कि हाँ इसने गलती की है।
और ये वाली गलती की है उसको भी पता होना चाहिए। फिर जो गलती करेगा तो दूसरा व्यक्ति अपील करेगा न्यायाधीश को, देखो साहब इसने ये छल जाति का निग्रह स्थान का प्रयोग किया। फिर वो विचार करेगा इसका आरोप सही है, हाँ इसने गलती की है। अब वो निर्णय सुनाएगा कि आपका आरोप सही है, इसने गलती की है, इसका पक्ष ठीक नहीं है, आपका ठीक। ऐसा निर्णय होता है, ऐसे होती है बातचीत। तब तो कोई सच्चाई का पता भी चले। ये तो फालतू लड़ाई झगड़ा करते रहते लोग। चलो उनकी बात फिर करेंगे। मैंने प्रासंगिक रूप से मोटा मोटा बता दिया कि इस तरह से हमको शास्त्र पढ़ना चाहिए, न्याय विद्या को ज़रूर पढ़ना चाहिए। वो आपकी आँख की तरह है, जितना जितना आप न्याय विद्या को समझेंगे उतना उतना आपकी आँखें खुलती जाएँगी, उतना उतना सच्चाई समझ में आएगी, उतना उतना आप गड्ढे से बचकर चलेंगे, चोट खाने से बचेंगे, सही सोचेंगे, सही बोलेंगे, सही आचरण करेंगे। इसके बिना ये ठीक ठाक आचरण नहीं होने वाला। और जब तक हमारा आचरण ठीक नहीं है, भाषा ठीक नहीं है, तब तक योग की ऊँची समाधि में नहीं जा सकते। योग समाधि तो बाद की बात है, पहले न्याय विद्या चाहिए, सही गलत का पता तो हो, यम नियम का पालन करना है कि नहीं। तो यम नियम में दूसरा नंबर पे क्या है? पहला अहिंसा, दूसरा सत्य। तो सत्य के बिना ऊपर कैसे जाएँगे? और सत्य की खोज के लिए चौवन गलती मालूम होनी चाहिए। तो पहले न्याय पढ़ना पड़ेगा, फिर योग का नंबर आएगा। पहले आँख चाहिए, फिर पाँव चाहिए। पहले आँख से रास्ता देखते हैं, फिर हम पाँव से चलते हैं। या पहले पाँव से चलते हैं, बाद में रास्ता देखते हैं। पहले आँख की ज़रूरत है, रास्ता तो देखो कहाँ चलना है, गड्ढे से बच के चलो, पहले रास्ता देखो फिर पाँव से चलो। तो पहले न्याय विद्या सीखो, फिर योग विद्या सीखो, तो आप ठीक जगह पहुँचेंगे। एक व्यक्ति की आँख तो ठीक है पर पाँव ठीक नहीं है, लंगड़ा है, वो अपने लक्ष्य पर पहुँच जाएगा? नहीं पहुँच पाएगा। एक व्यक्ति के पाँव तो ठीक है पर सूरदास है, वो चल तो सकता है पर उसको रास्ता नहीं दिखता, वो भी मार खाएगा। तो दोनों अधूरे हैं। आँख भी ठीक होनी चाहिए, पाँव भी ठीक होना चाहिए, दोनों ठीक होने चाहिए, तब दौड़कर आदमी पहुंचेगा ठीक जगह पर, अपने लक्ष्य पर। तो न्याय भी होना चाहिए, योग भी होना चाहिए, दोनों साथ में, वो व्यक्ति सफल होगा। ठीक है ना? योग और सांख्य, हाँ योग और सांख्य ये समान शास्त्र है। न्याय और वैशेषिक वो दो समान शास्त्र हैं। <laughs> वो भी कठिन है, टेढ़ा मेढ़ा है। <laughs> कठिन तो न्याय भी है, वो भी सरल नहीं है। हाँ फिर भी कोई बात नहीं, ये सीए का कोर्स भी तो कठिन है ना, तो इन्होंने किया या नहीं? हाँ, बहानेबाजी नहीं की, साहब सीए का कोर्स कठिन है, कैसे होगा, बस करना है तो करना है, लगाओ ताकत, हो जाएगा। एमटेक करना सरल है, कठिन है। एमबीए करना, एमटेक करना, सीए करना, एमडी करना, एमएस करना, एमसीएच करना, ये बड़ी बड़ी डिग्रियाँ हैं, सब कठिन है, पर करने वाले करते हैं, बहानेबाजी नहीं करते। वर्षों तक मेहनत करते हैं, घर छोड़ छोड़ के पाँच पाँच साल हॉस्टल में रहते हैं, तब जाके डॉक्टर बनते हैं, फिर उसके बाद और पाँच साल लगाते हैं, इतनी मेहनत करते हैं तब जाके डॉक्टर बनते हैं। मजाक नहीं है डॉक्टर बनना। तो जैसे डॉक्टर बनना कठिन कार्य है, कार्य है, सीए करना कठिन कार्य है, ऐसे ही ये दार्शनिक बनना, विद्वान बनना, योगी बनना, ये उससे ज़्यादा कठिन है, सीए करने से ज़्यादा कठिन है। हाँ, सीए वाला व्यक्ति, एमटेक करने वाला व्यक्ति, साइंटिस्ट बनने वाला व्यक्ति अपने मन में ये आशा रखता है कि मैं मेडल लूँगा, मुझे सम्मान मिलेगा, मुझे धन मिलेगा, मेरी प्रसिद्धि होगी। वो उस आकर्षण से, उस लोभ से काम करता है, उससे मेहनत करता है, वो उसका मोटिवेशन है। यहाँ तो इस पर भी बैन लगा रखा है, आपको डिग्री नहीं मिलेगी, आपको सम्मान नहीं मिलेगा, आपको बहुत धन भी नहीं मिलेगा, आपको ऊंचा पद भी नहीं मिलेगा, आपकी प्रसिद्धि भी नहीं है, नहीं होगी। इन शर्तों पे काम करना है। बोलो, सरल है या कठिन है? <laughs> बहुत कठिन है ये। कोई बात नहीं, करना तो है ही, इसके बिना छुटकारा नहीं है, इसको किए बिना मोक्ष नहीं मिलेगा, इसके बिना मोक्ष नहीं मिलेगा, ये करना पड़ेगा। महर्षि दयानंद जी को करना पड़ा और बहुत ऋषियों को करना पड़ा, सबको करना पड़ा। तो जो भी उस रास्ते पर चलेगा उसको ये सब करना पड़ेगा, और तो और लोगों की गालियां भी सुननी पड़ेंगी। सम्मान तो भूल जाओ, ऊपर से गालियां और सुननी पड़ेंगी। पिछले दिनों मैंने बहुत गालियां खाई <laughs> फेसबुक पर, बहुत लोगों ने गालियां दी। हाँ, अभी आज ही बोला था ना, आप तो अभी घर में बैठे हैं, अभी तो मार्केट में आए नहीं, जब मार्केट में आओगे तब पत्थर पड़ेंगे, तब गालियां पड़ेंगी, तब पता चलेगा। चलिए हम वापस आते हैं अपने प्रसंग पे। तो हमारी बात चल रही थी तेन अंतःकरणस्य, उस अहंकार से उसके कारण द्रव्य अंतःकरण महत्तत्व का हम अनुमान करते हैं।
अगला सूत्र बोलिए, पैंसठवां, ततः प्रकृतेः। तो पीछे अंतःकरण कौन सा था? बुद्धि। यहाँ बुद्धि था ना, अहंकार से बुद्धि का हमने अनु, अनुमान किया और बुद्धि से उसके उपादान का प्रकृति लास्ट, अब अंत में आ गए प्रकृति। तो कह रहे हैं ततः प्रकृति है, उस महत्त्व से प्रकृति का अनुमान करना चाहिए। जब कार्यवस्तु है तो उसका कोई कारण भी होगा। तो प्रकृति लास्ट अंतिम कारण है, वहाँ तक पहुँच गए। तो पहले उत्पत्ति का क्रम बताया, प्रकृति से महतत्व बना, महतत्व से अहंकार बना, अहंकार के बाद सोलह चीज़ें बनी, फिर उन सोलह के बाद पंच महाभूत बने, ये सूक्ष्म से स्थूल की ओर चले। फिर अनुमान प्रकार में उल्टे चले, पंच महाभूत से तन्मात्राओं का अनुमान, तन्मात्राओं और मन इंद्रियों से अहंकार का अनुमान, अहंकार से महतत्व का अनुमान और महतत्व से सत्वरजतम प्रकृति का। इस तरह से उल्टे वापस आ गए। तो ऐसे दिखने वाली चीज़ों से न दिखने वाली चीज़ों का अनुमान किया जाता है। इस तरह हमको एक एक चीज़ का अच्छा ज्ञान हो जाएगा, फिर इसको बार बार अभ्यास करेंगे, दोहराएँगे, तो हमें वो ज्ञान वास्तविक ज्ञान हो जाएगा, तत्व ज्ञान हो जाएगा। बस वही विवेक प्राप्त करना है, यही मोक्ष तक पहुंचाएगा। जी हाँ, कारण है ही नहीं उसका, तो चलता रहेगा, वो बनती रहेगी, टूटती रहेगी, फिर बनेगी, फिर टूटेगी। सृष्टि बनी है, फिर प्रलय आएगी, फिर टूटेगी, प्रलय के बाद फिर ईश्वर दोबारा नहीं बनाएगा, फिर वो चलेगी चार अरब बत्तीस करोड़ वर्ष, उसके बाद फिर टूटेगी। तो ये प्रवाह से अनादि है, इसका प्रवाह सदा से चल रहा है, सदा चलता रहेगा, ना शुरू हुआ ना खत्म होगा। कई लोगों को इस बात पर बड़ी मायूसी होती है कि हम मोक्ष में जाएँगे फिर वापस आएँगे, क्या मोक्ष से वापस आना पड़ेगा, ऐसा बोलते हैं। मैंने कहा हाँ आना पड़ेगा। बोले फिर फ़ायदा क्या जाने का, जब वहाँ से भी वापस ही आना है तो फिर जाने का लाभ क्या। मैंने कहा आप क्या काम करते हैं? बोले मैं बैंक ऑफिसर हूँ। मैंने कहा अच्छा, सुबह ऑफिस जाते हैं? बोले हाँ जाते हैं। शाम को घर आते हैं? बोले आते हैं। मैंने कहा जब शाम को घर वापस ही आना है तो क्यों गए थे ऑफिस? जाना चाहिए या नहीं गोपाल जी, जाना चाहिए ना? तो जब आपको पता है शाम को घर लौट के आना है फिर भी आप गए थे, तो हमको पता है हम मुक्ति से वापस आएँगे फिर हम क्यों नहीं जाएँ? वाह, आप तो ऑफिस जाएँगे और हमको मना कर रहे हैं कि आप मुक्ति मत जाओ। <laughs> ये कोई न्याय है? <laughs> ये कोई न्याय थोड़ी है।
तो बस यही है न्याय विद्या जो हमको सोचना सिखाती है। जब हम नहीं सोचना सीखते तो फिर हम ऐसी गलतियाँ करते हैं। खुद तो वो काम कर रहे हैं, दूसरे को मना कर रहे हैं। खुद तो ऑफ़िस जा रहे हैं और वापस आ रहे हैं और हमको मना कर रहे हैं कि तुम मुक्ति में क्यों जा रहे हो, वापस तो आना ही है, फिर क्यों जा रहे हो? अरे उसके बिना काम नहीं चलता है। ऑफ़िस क्यों जा रहे हैं? जाएँगे, काम करेंगे, पैसे कमाएँगे, घर चलाएँगे, इसलिए जाना है, जाने में फ़ायदा है, इसलिए जाते हैं। तो हमने कहा जब आपको छः घंटे आठ घंटे ऑफ़िस जाने से फ़ायदा है तो हम करोड़ों अरबों खरबों वर्षों तक मुक्ति में रहेंगे, हमको फ़ायदा नहीं है। आप आठ घंटे के फ़ायदे के लिए जाते हैं, हम करोड़ों साल के फ़ायदे के लिए क्यों नहीं जाएँ? ये कोई बात हुई? बस ऐसी ऐसी गलतियाँ होती हैं। यही सोचना सिखाता है न्याय दर्शन, ये सोचना सीखो। दुनिया में सबसे बड़ी कला है सोचना, सही सोचना। क्या बोला? दोहराइए। दुनिया में सबसे बड़ी कला है सही सोचना, और सही सोचना हमको न्याय दर्शन सिखाता है। उसमें ये सारी कला लिखी है। हाँ पूछिए क्या बोल रहे हैं? हाँ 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 ठीक है।
आपने योग दर्शन में
हाँ,
के स्थूल से सूक्ष्म की तरफ जाओ, और सांख्य दर्शन में अभी आप बता रहे हैं कि सूक्ष्म से आप स्थूल की तरफ वापस आओ,
दोनों तरफ चलना है। सूक्ष्म से स्थूल की तरफ भी चलना है, स्थूल से सूक्ष्म की तरफ भी चलना है, इधर भी जाना है, उधर भी जाना है, बार बार जाना है, फिर वो दिमाग में बैठ जाएगा,
तब समझ में आएगा।
तब समझ में आएगा।
अच्छा, इसकी ये मतलब प्रक्रिया।
एक बार में समझ में नहीं आता।
हाँ हाँ।
बच्चे ने पूछा पापा ये क्या है? पापा ने कहा बेटा ये कौआ है। दस मिनट बाद फिर पूछता है पापा ये क्या है? बेटा ये कौआ है। उसको दस बार बताना पड़ता है, तब उसके समझ में आता है अच्छा ये कौआ है। <laughs>
<laughs>
तो ऐसे ही यहाँ भी बार बार पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, चिंतन करना पड़ेगा, दोहराना पड़ेगा, धीरे धीरे समझ में आएगा ये प्रकृति है, ये प्रकृति है, ये दुखदायक है। जब चाट पकौड़ी खाते हैं ना तो चटपटा खाने की इच्छा होती है, फिर वो उसको दुकानदार को कहते हैं भाई थोड़ा चटपटी बनाना है, वो चटपटी बनाता है, थोड़ा तेज़ मिर्ची डाल के, फिर जब खाता है तो अब उसको समझ में आ गया चटपटी <laughs> परेशान करती है, फिर वो कान पकड़ता, अब तो चटपटी खाई, अगली बार ठीक ठीक खाऊंगा, ज़्यादा तीखी नहीं खाऊंगा। जब ताज़ी ताज़ी खाई हो ना, ताज़ा अनुभव हो, तब तो वो ऐसे कान पकड़ता है कि अब तो गलती हो गई, अगली बार इतनी तीखी नहीं खाऊंगा।
पंद्रह बीस दिन में भूल जाता है। बीस दिन बाद फिर जाता है वहीं उसी दुकान पर, कहता है वहाँ भी एक चाट पकौड़ी बनाना, जरा चटपटी बनाना, फिर भूल जाता है बीस दिन में। फिर तीखी खाता है और फिर मुंह जलता है और फिर कहता है ओहो आज फिर गलती हो गई, अब अगली बार नहीं करूँगा। ऐसे व्यक्ति कितनी ही बार गलतियां करता है, वही वही गलतियां करता है, बार बार रिपीट करता है, हाँ या ना। शास्त्र इसको भी बार बार पढ़ना पड़ता है, स्थूल, स्थूल से सूक्ष्म की ओर जाना पड़ता है, सूक्ष्म से स्थूल की ओर जाना पड़ता है, ऐसे आगे पीछे आगे पीछे चक्कर लगाना पड़ता है, तब जाके एक एक बात दिमाग में बैठेगी। इसलिए ऐसा करना पड़ता है। तो कपिल मुनि जी ने ऐसा ही शैली का प्रयोग किया कि पहले उत्पत्ति बताओ, फिर, अ, स्थूल से सूक्ष्म की ओर चलो, अभी फिर और आगे चलेंगे दोबारा, एक आध बार शायद और भी करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे। <laughs> ठीक है, अगला सूत्र देखें। चलिए अब सूत्र छियासठवां देखिए और बोलिए। संघत परार्थत्वात् पुरुषस्य। पिछले सूत्रों में स्थूल जगत से सूक्ष्म तत्वों का अनुमान किया, पंचमहाभूत से तन्मात्राओं का, तन्मात्राओं से अहंकार का, अहंकार से महतत्व का, महतत्व से प्रकृति का, प्रकृति तक का अनुमान हो गया। अब आया पुरुष, आत्मा और ईश्वर, दोनों आ गए, दोनों ही पुरुष हैं। तो वो दोनों भी तो सूक्ष्म हैं, वो भी आंख से नहीं दिखते, ना ईश्वर दिखता ना आत्मा दिखता। अब उसका अनुमान कैसे करें? उसकी टेक्निक है इस सूत्र में, आत्मा का अनुमान कैसे करें। ये सब मॉडर्न साइंस वालों के लिए ये सूत्र काम का है। जो नास्तिक हैं, जो कहते हैं को कहाँ देखा ईश्वर, किसने देखा ईश्वर, क्या होता है आत्मा, कुछ नहीं होता। तो जो लोग इस तरह की बात करते हैं, अब वो इस सूत्र को ध्यान से सुने। इस सूत्र में बताया कि आत्मा और ईश्वर का अनुमान कैसे किया जाता है, उसकी टेक्निक है। तो एक लॉ है, एक नियम है, वो ये है, सूत्र में लिखा है संघत परार्थत्वात्, ये नियम है। जो वस्तु संघात होती है, बोलिए, उसका उपयोग वह स्वयं नहीं करती, कोई दूसरा करता है। कार संघात मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ पार्टिकल्स, अनेक टुकड़ों का बंडल, समुदाय, उसको बोलते हैं संघात, जिसमें एक से अधिक टुकड़े जोड़ रखे हों, एक से अधिक टुकड़े हों, उसका नाम है संघात। ठीक है। अब उदाहरण के लिए कार है, कार में बहुत सारे पुर्जे हैं, तो अनेक पुर्जों को जोड़कर जो कार बनाई गई, क्या कार का लाभ कार स्वयं लेती है? कोई और लेता है? ये उदाहरण है। कार एक संघात वस्तु है, अनेक अवयवों का समुदाय है। कार का लाभ कार नहीं लेती, कोई दूसरा लेता है। जो दूसरा लेता है वो कौन है? आप और हम। हम चेतन हैं, हम आत्मा हैं। तो जैसे कार का लाभ कोई दूसरा लेता है, संघात अपना लाभ स्वयं नहीं लेता, कोई और लेता है। इस नियम से बिल्डिंग बिल्डिंग भी संघात है, इसमें हज़ारों ईंटें जोड़ रखी हैं। तो बिल्डिंग का लाभ बिल्डिंग लेगी, कोई दूसरा लेगा। तो इससे किसी दूसरे का अनुमान होता है। अगर कोई चीज़ संघात रूप है, अनेक अवयवों का समुदाय है, तो उसका कंज्यूमर कोई दूसरा होना चाहिए, और उस कंज्यूमर की सत्ता है तभी तो वो बिल्डिंग बनाई गई। अगर बिल्डिंग खरीदने वाला कोई ना हो तो इंजीनियर बिल्डिंग बनाएगा? नहीं बनाएगा। हलवाई मिठाई तभी तो बनाएगा, वो कोई बाजार में ग्राहक भी तो हो खरीदने वाला। तो ग्राहक के लिए वस्तु बनाई जाती है और वो जो बनाई जाती है वो संघात होती है। तो जितने भी दुनिया में संघात हैं वो सब के सब किसी और के यूज़ के लिए हैं, कोई दूसरा व्यक्ति उसका लाभ उठाता है। तो जहाँ भी संघात दिखेगा इससे सिद्ध हो जाएगा कोई ऐसा तत्व भी है जो इसका कंज्यूमर है। इससे आत्मा सिद्ध होता है, आत्मा कंज्यूमर है। ये सारी प्रकृति संघात है तीन अवयवों का। कौन कौन से? सत्व रज तम, तीन है ना। सत्व रज और तम तीन पार्टिकल्स हैं, तीन के बंडल का नाम प्रकृति है, वो संघात है। तो संघात है तो कोई ना कोई इसका कंज्यूमर है, कोई इसका भोक्ता है, कोई लाभ लेने वाला है। इस तरह से लाभ लेने वाले का हम अनुमान करते हैं। ये तो हो गया आत्मा का अनुमान। आत्मा कंज्यूमर है, भोक्ता है सृष्टि का, <clears throat> उसके लिए सृष्टि बनाई गई। अब साइंस वालों से पूछो सृष्टि किसके लिए बनाई गई, उनके पास कोई उत्तर नहीं है, क्योंकि वहाँ चेतन आत्मा को तो मानते ही नहीं, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर वो नहीं दे सकते। और अब इसी सूत्र से ईश्वर की सिद्धि होगी। संघत परार्थत्वात्, जो संघात वस्तु है उसका मैन्युफैक्चरर संघात से अलग होता है। कार, वही उदाहरण लेता हूं, कार एक संघात वस्तु है, तो कार का मैन्युफैक्चरर कार स्वयं है क्या?
कोई दूसरा है, अलग, जो चेतन है, बुद्धिमान है, इंटेलिजेंट है, जो कार बनाना जानता है, कार बनाने की ताकत भी है, शक्ति है उसमें, सामर्थ्य है, वो अपनी योग्यता से, बुद्धि से, इच्छा से, सामर्थ्य से कार को बनाता है। तो कार को लाभ लेने वाला भी कार से अलग है, कार को बनाने वाला भी कार से अलग है। दो अलग चीज़ सिद्ध हो गए, एक कंज्यूमर, एक मैन्युफैक्चरर। तो ये सृष्टि भी संघात है, प्रकृति के परमाणु ढेरों लगे हैं इसमें। तो एक इसका कंज्यूमर होना चाहिए, वो आत्मा है, ये आत्मा का अनुमान हो गया। और एक इसका मैन्युफैक्चरर होना चाहिए, वो ईश्वर है। तो ईश्वर भी सिद्ध हो गया, आत्मा भी सिद्ध हो गया। इस तरह से सूक्ष्म तत्वों का अनुमान होता है। इन स्थूल पदार्थों से सूक्ष्म तत्वों का अनुमान होता है, ये प्रक्रिया बताई। ठीक है, और कोई प्रश्न है? चलें आगे। तो छियासठवें सूत्र में पुरुष का अनुमान हो गया, आत्मा का भी, ईश्वर का भी। अब सड़सठवां, सिक्सटी सेवन सूत्र बोलिए। मूले मूल अभावात अमूलम मूलम। बढ़िया सूत्र है ना। मूल शब्द की बार बार रिवीजन आवृत्ति है। मूले मूलाभावाद अमूलम मूलम। मूल का अर्थ होता है अंतिम कारण। जैसे वृक्ष की जड़ होती है ना, उस जड़ को भी मूल कहते हैं। ये इसका मूल है, अंतिम बेस। तो मूल का अर्थ हो गया अंतिम कारण। अब यहाँ सूत्र में कह रहे हैं मूले अंतिम कारण में मूल अभावात, अंतिम कारण का और आगे कारण नहीं होता, इसीलिए उसको अंतिम बोलते हैं। अंतिम, लास्ट, फाइनल, उसके आगे और कोई कारण नहीं है। जो कार्य कारण परंपरा है ये चलते चलते कहीं ना कहीं तो रुकेगी, हाँ या ना? रुकनी चाहिए या नहीं? कहीं तो रुकनी चाहिए ना। तो पंच महाभूत से अनुमान लगाने शुरू किया था, पंच महाभूत से तन्मात्राओं का अनुमान किया, वो उसका मूल है, कारण है। फिर तन्मात्राओं से अहंकार का अनुमान किया, वो उसका मूल है। फिर अहंकार से महतत्व का अनुमान किया, महतत्व से प्रकृति का। तो किसी ने पूछा प्रकृति का भी तो कोई और कारण होना चाहिए, और यहाँ के रुक क्यों गए आप, और उसका कारण ढूंढो ना, प्रकृति का और कारण भी तो ढूंढो। इस प्रश्न के उत्तर में यह सूत्र है, मूले मूल अभावात, जो अंतिम कारण है प्रकृति, उसका और अगला कारण नहीं होता।
वो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, लास्ट पार्टिकल है, उससे और छोटा कारण नहीं होता। ये सिस्टम है, ये व्यवस्था है। तो अंतिम कारण का और आगे कारण न होने से अमूलम मूलम, जो अंतिम शब्द है मूलम, इसका अर्थ तो वही है, मूल कारण प्रकृति, और अमूलम बिना कारण वाला। प्रकृति बिना कारण वाली है, अर्थात वो अनादि है, उसका कोई कारण नहीं है। अनादि उसी को कहते हैं जिसका और कोई कारण ना हो, उसको अनादि कहते हैं। तो मूलम अमूलम, जो प्रकृति है वो अनादि है, उसका कोई कारण नहीं है। बोलिए, है ना? लोग कहते हैं जी कोई तो होगा ना, कोई तो होगा, ऐसे ऐसे हवा में तीर छोड़ देते हैं, अंधेरे में तीर छोड़ देते हैं, कोई तो होगा ना। खासतौर से तब बोलते हैं जब हम कहते हैं ये प्रकृति अनादिकाल से चल रही है, सृष्टि सृष्टि अनादिकाल से चल रही है, पहली बार कभी नहीं बनी। तो लोग कहते हैं ये बैठती नहीं दिमाग में, वो कहते हैं कभी ना कभी तो पहली बार बनी होगी, कभी ना कभी, कभी ना कभी, ऐसे खींचते हैं बात को। भाई कितना भी पीछे चले जाओ, कभी तो पहली बार बनी होगी। वो गहराई से विचार नहीं करते, खाली शब्दों को रट मारते हैं। भाई कभी तो पहली बार बनी होगी, नहीं बनी। इसको समझना थोड़ा कठिन है, असंभव नहीं है, कठिन है, थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी कि सृष्टि सदा से चल रही है, पहली बार कभी नहीं बनी। तो एक तो ये बात है कि सृष्टि सदा से चल रही है, कभी नहीं बनी पहली बार। और दूसरी बात यह है कि प्रकृति सदा से है, नित्य है। सृष्टि तो फिर भी टूटती बनती है, वो प्रवाह से अनादि है, पर प्रकृति तो स्वरूप से अनादि है। तो इस सूत्र में ये बता रहे हैं प्रकृति स्वरूप से अनादि है, वो कभी नहीं बनी। अगर मान लें, सपोज, न्याय दर्शन में इसको बोलते हैं अभ्युपगम सिद्धांत। क्या बोलेंगे? अभ्युपगम सिद्धांत। इसको अंग्रेजी वाले कहते हैं सपोज, कल्पना करो, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं, चलो मान लेते हैं कि प्रकृति भी बनी है, उसका भी कोई कारण है। जैसे अहंकार का कारण महतत्व, महतत्व का कारण प्रकृति। अब कल्पना करते हैं प्रकृति का भी एक और कारण है, <clears throat> मान लो थोड़ी देर के लिए, तो उसका भी तो कोई और कारण होगा, प्रकृति के कारण का भी तो कोई और कारण होगा, फिर उसका भी होगा, फिर उसका भी होगा, तो अनवस्था दोष आएगा। <laughs> वो बात अगले सूत्र में आने वाली है।
ये बात अगले सूत्र में आएगी कि कारण का कारण नहीं होता, कहीं ना कहीं तो रुकना पड़ेगा, नहीं तो अव्यवस्था हो जाएगी। क्या अव्यवस्था हो जाएगी? एक मोटा एग्जाम्पल देता हूँ। हमारे पास दो किलोग्राम लोहा है, दो किलो का बाट, तराजू में जो बाट रखते हैं दो किलो का, एक वो मान लीजिए, और एक दो ग्राम का छोटा बाट है, दो ग्राम का। ये वाला कितने कितना? दो किलो, और ये दो ग्राम। तो दोनों में कुछ भार में अंतर है? है। क्या दोनों में समान परमाणु है या कम अधिक है? अगर भार में अंतर है तो परमाणुओं में भी कम अधिक होना चाहिए, तभी तो अंतर आएगा। अगर दो किलो वजन में भी अनंत परमाणु हो और दो ग्राम में भी अनंत परमाणु हो तो दोनों का भार बराबर हो जाएगा, ये अंतर नहीं रहेगा क्योंकि परमाणु अनंत है। तो अब बताइए, क्या दो किलो में अनंत परमाणु होंगे? दो ग्राम में अनंत परमाणु होंगे? नहीं होंगे, कम अधिक होंगे। यदि कम अधिक हैं तो उनकी सीमा हो जाएगी कि इसमें दो परमाणु हैं, इसमें दो हज़ार परमाणु हैं, तो कहीं तो सीमा आएगी ना। यदि कारण का कारण, कारण का कारण, कारण का कारण ऐसे गिनते जाएं और कहीं भी ना रुकें, कहीं भी नहीं रुकते, कारण का कारण मानते जाओ, तो दो किलोग्राम लोहे में अनंत परमाणु होंगे, कहीं सीमा तो आएगी नहीं, तो इसमें भी अनंत होंगे और इसमें भी अनंत होंगे। तो ये जो भार का अंतर है ये सिद्ध नहीं हो पाएगा, और भार का अंतर सिद्ध है, दो ग्राम और दो किलोग्राम भार में अंतर सिद्ध है। अगर सिद्ध है तो परमाणुओं की संख्या भी सीमित होगी। वो सीमित तभी तो होगी जब अंत में कहीं रुकेंगे। कोई पकड़ में आई बात? आई ना? कहीं ना कहीं तो रुकना पड़ेगा। जब रुकेंगे तभी तो यहाँ थोड़े होंगे और यहाँ ज़्यादा होंगे, इसलिए कहीं ना कहीं रुकना पड़ेगा। अनंत परमाणु नहीं मान सकते, कारण का कारण परंपरा चालू रखो ऐसा नहीं मान सकते, वो अव्यवस्था है। व्यवस्था बनाने के लिए कहीं ना कहीं रुकना पड़ेगा। ये बात अगले सूत्र में है। चलिए अगला भी पढ़ लेते हैं। अड़सठवां, पारंपर्ये अपि एकत्र परिनिष्ठा इति संज्ञामात्रम तो ये कह रहे हैं पारंपर्य अपि, कार्य कारण परंपरा होने पर भी पंचमहाभूत से चले थे, वो कार्य था, उसका कारण तन्मात्राएँ, उसका कारण अहंकार, उसका कारण महतत्व, उसका कारण प्रकृति, ये कार्य कारण परंपरा, उसका कारण, उसका कारण, उसका कारण, उसका कारण। तो ये परंपरा होने पर भी एकत्र परिनिष्ठा, एक जगह जाकर समाप्ति होगी, इस परंपरा की एक जगह समाप्ति हो जाएगी, वहाँ रुकना पड़ेगा, अंतिम कारण पे रुकना पड़ेगा। यदि रुकेंगे नहीं तो बताया था अभी अव्यवस्था दोष आएगा, फिर ये भार का अंतर नहीं आएगा, दो किलो और दो ग्राम ये अंतर नहीं बनेगा। अगर उसमें भी अनंत परमाणु और इसमें भी अनंत परमाणु, कहीं भी नहीं रुकते तो अनंत परमाणु मानने पड़ेंगे, फिर ये अंतर नहीं आएगा। ये अंतर तो प्रत्यक्ष प्रमाण से सिद्ध है, इसलिए कहीं ना कहीं रुकना पड़ेगा। ये सूत्र ये कह रहा, एकत्र परिनिष्ठा, इस परंपरा की समाप्ति हो जाएगी, जो अंतिम कारण होगा उसके आगे और कारण नहीं होगा, वह अंतिम परंपरा समाप्त हो जाएगी। तो कह रहे हैं संज्ञा मात्रमिति, फिर संज्ञा मात्र का भेद होगा, नाम मात्र का भेद होगा। हमने ये कार्य कारण परंपरा प्रकृति पे जाके समाप्त कर दी। पंचमहाभूत, तन्मात्राएँ, अहंकार, महतत्व, प्रकृति, हमने यहाँ खत्म कर दिया, ये लास्ट है, यहाँ रुक गए। आप कहते हो कि नहीं नहीं इसका और कारण मान लो, चलो मान लो, प्रकृति का एक और कारण मान लो, दूसरा, उसका तीसरा, उसका चौथा, उसका पांचवा, तो बीस पे जाके तो कहीं तो आप भी रुकोगे, कहीं ना कहीं तो रुकना पड़ेगा। बस फिर नाम मात्र का फर्क होगा। हम इसको प्रकृति कह रहे हैं, अंतिम को आप अंतिम का नाम कुछ और रख दोगे, बस नाम का ही फर्क रहेगा। आप उसका नाम आभू रख दोगे, हैं, कुछ और नाम रख दोगे, बस नाम का ही फर्क रहेगा। रुकना तो पड़ेगा आपको भी, हमको भी और आपको भी रुकना तो पड़ेगा। तो जब रुकना ही है तो प्रकृति पे ही क्यों नहीं रुकते, फालतू कल्पना क्यों कर रहे हैं? और यदि आप कल्पना करेंगे कि प्रकृति का भी एक और कारण है, उसका भी दूसरा, उसका तीसरा और बीस कारण और हैं, तो इसके लिए आपको प्रमाण देना होगा। प्रमाण लाओ, आप प्रमाण लाओ, हम मान लेंगे, बिल्कुल मानेंगे। क्योंकि न्याय दर्शन यही बताता है, जब बात करें तो प्रमाण से, तर्क से अपने पक्ष की सिद्धि करो, बिना प्रमाण तर्क के नहीं बोलना। मुझे गुरुजी ने सिखाया था, मैंने बोलना सीखा गुरुजी से, स्वामी सत्यपति जी महाराज से। एक घटना याद आ गई, बता दूँ। उन्नीस सौ इक्यासी की बात, 1981, कितने साल हो गए?
इतने साल पुरानी बात है। तो हम साउथ इंडिया में दर्शन भारत भारत, दक्षिण भारत में वहाँ पढ़ने के लिए जाते थे गुरुजी के साथ, एक गुरुकुल में दो तीन महीना वहाँ रहते थे। जब दिल्ली में ठंड पड़ती थी, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, उन दिनों वहाँ दक्षिण भारत में ठंड कम होती है, तो हम वहाँ चले जाते थे पढ़ने के लिए। तो ठंड से भी बच गए, पढ़ाई भी हो गई। तो एक दिन हम शाम को सैर पे निकले, गुरुजी और मैं। तो चलते चलते गुरुजी ने पूछा, विवेक जी, मेरा नाम पहले विवेक जी था, तो बोले विवेक जी ये कौन सा पौधा है? अब मैं ठहरा दिल्ली का रहने वाला, मैंने कभी खेत खलिहान देखा नहीं, तो मैंने कुछ भी बोल दिया ऐसे ही, है कोई इधर उधर से दो चार नाम सुन रखे थे, तो मैंने कुछ भी बोल दिया। मैंने कहा गुरुजी ये पौधा है। बोले अच्छा, क्या प्रमाण? और मैं फंस गया। अब प्रमाण तो कुछ है नहीं, मैं गांव में रहा नहीं, खेती मैंने की नहीं है, वनस्पति का मुझे मालूम नहीं, बस ऐसे ही बोल दिया ये ये फलाना पौधा है। तो गुरुजी ने पकड़ लिया मुझे, बताओ क्या प्रमाण है? मैंने कहा जी प्रमाण तो नहीं है। तो बोले जब प्रमाण नहीं तो क्यों बोला? प्रमाण नहीं तो क्यों बोला? बोलना सीखो, तुम्हें बोलना नहीं आता। मैंने कहा ठीक है गुरुजी, बताइए मैं सीखूंगा। तो बोले जब तक प्रमाण नहीं हो तब तक नहीं बोलना, जब भी बोलना है पहले प्रमाण ढूंढो फिर बोलना। मैंने कहा ठीक है गुरुजी, आ गया समझ में। तो हम शाम को सैर करके वापस आ गए। अगले दिन फिर चले सैर पे, फिर गुरुजी के साथ शाम को उसी टाइम सैर पे निकले, वो जंगल का रास्ता था। तो गुरुजी ने अगले दिन फिर मेरी परीक्षा ली, बोले हाँ विवेक जी बताओ ये कौन सा पौधा है? मैंने कहा गुरुजी मुझे नहीं पता। <laughs> मैंने कहा गुरुजी मुझे नहीं मालूम। <laughs> बहुत जोर से हंसे, बहुत खुश होकर हंसे, बोले वाह आपने बढ़िया रास्ता निकाल लिया, <laughs> बचने का अच्छा रास्ता निकाल लिया। मैंने कहा गुरुजी कल आपने ही तो सिखाया था कि जब प्रमाण नहीं हो तो नहीं बोलना, तो मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है, मैं जानता नहीं, <laughs> इसलिए मैंने सीधा ही सरेंडर कर दिया, मुझे नहीं मालूम। तो इतने वर्ष पहले मैंने बोलना सीखा। और उन दिनों हम वहाँ न्याय दर्शन ही पढ़ते थे, पूरा दिन न्याय दर्शन का ही चिंतन, अध्ययन, पठन पाठन सारा दिन यही करते थे। तो ऐसे बोलना चाहिए, पहले प्रमाण ढूंढो फिर बोलो, जब तक प्रमाण नहीं है तब तक चुप रहो, नहीं मालूम। संशयात्मक बात मत कहो, मत कहो। आप तो संशय में खुद दूसरे को और संशय में डाल देंगे। <laughs> भ्रांति वाली बात मत कहो, खुद भ्रांति में दूसरे को भी भ्रांति में और भटका देंगे। इसलिए न्याय दर्शन में महर्षि गौतम जी ने बोलना सिखाया। पहले सोचना सीखो, फिर बोलना सीखो, पहले ठीक प्रमाण से सोचो कि सही क्या है, और जब सही सही सोचना आ जाए कि हाँ ये वस्तु ऐसी है, उसके बाद मुंह खोलो। जब तक नहीं मालूम तब तक मुंह बंद रखो। तभी तो प्रफुल्ल जी कह रहे थे कि बोलना बंद। सही बात है, जितना ज़्यादा बोलेंगे उतनी ज़्यादा गलतियां होंगी, क्योंकि जब तक प्रमाण नहीं है तो आप उल्टा सीधा बोलेंगे, गलत बोलेंगे। तो तब से हमने बोलना सीखा 1981 से। आदमी 2-3 साल की उम्र से बोलना शुरू करता है बच्चा, और 80 साल तक जीवन भर बोलता रहता है, पर उसको जीवन भर भी समझ में नहीं आता कब बोलना चाहिए, कहाँ बोलना चाहिए, कितना बोलना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए। सारे जीवन वो गलतियाँ करता रहता है। अगर इन गलतियों से बचना हो तो न्याय विद्या पढ़ना अनिवार्य है, तो ही आदमी गलती से बच पाएगा। और लंबे समय तक उसका अभ्यास करना पड़ेगा। अपनी गलतियों को हर समय चेक करें। तो 1981 से लेकर आज क्या है, 2024, 43 इयर्स, 43 साल हो गए। मैं 43 साल से अपनी गलतियों को आज भी चेक करता हूँ। बोलने से पहले 4 बार 5 बार फिल्टर करता हूँ, उसको चेक करता हूँ, मैं कहीं गलत तो नहीं बोलने वाला, मैंने क्या तैयारी की बोलने की, उसमें कहीं गलती तो नहीं होगी 54 में से। अपनी सारी बात को पहले 54 गलतियों में फिल्टर करता हूँ। इतने वर्ष हो गए, 43 साल, अब भी खूब मेहनत करता हूँ और अपनी गलतियों को पकड़ता हूँ, उनको दूर करता हूँ, पूरा फिल्टर करके फिर बोलता हूँ। और ऐसे ही दूसरों की बातें भी सुनता हूँ, उनकी गलतियाँ भी पकड़ता हूँ, अपनी गलती पकड़ता हूँ, उसको ठीक करता हूँ, दूसरे की पकड़ता हूँ, समझ लेता हूँ इसने ये गलती की है। अगर दूसरा व्यक्ति मुझसे लाभ लेना चाहे तो उसकी गलती भी ठीक करता हूँ, अगर वो चाहे तो, ज़बरदस्ती नहीं है, झगड़ा नहीं करता। जो लाभ लेना चाहो ले लो, मैं बता दूंगा आपने यहाँ सोचने में बोलने में ये गलती की है, और आप सुधारना चाहो तो सुधार लो, आपको फ़ायदा है। आप नहीं लाभ लेना चाहते कोई बात नहीं, मुझे कोई नुकसान नहीं, आपको नुकसान है। तो अपने नुकसान को दूर करें, अपनी गलतियां ठीक करें। तो इस तरह से मैं अब भी इस पर खूब मेहनत करता हूँ, आज भी मेहनत करता हूँ, हर रोज़ चेक करके बोलता हूँ, गलतियाँ ठीक करता रहता हूँ। तो ऐसे सबको करना चाहिए, तब जाकर हम गलतियों से बच पाएंगे। और अगर गलतियाँ करते रहे तो ईश्वर नहीं छोड़ेगा, वो तो दंड देगा ही। हम तो एक दूसरे को माफ़ कर भी देंगे, हम तो कर देते हैं ना माफ़ एक दूसरे को, कर भी देना चाहिए, मनुष्यों को करना चाहिए माफ़, ईश्वर नहीं करेगा, वो तो दंड देगा ही। तो जिसको दंड से बचना हो कल से अपना मौन रखना शुरू कर दे। <laughs> मतलब कम करे, बोलना कम करे, कम से कम बोलो, खूब सोच समझ के बोलो, गलतियों से बचकर बोलो। और गलतियां तो बचेंगे तो तब जब गलतियां पता हो, पता लगाने के लिए न्याय दर्शन पढ़ो। चलिए, तो ये बात थी संज्ञा मात्रम। कारण का कारण, कारण का कारण, इस तरह परंपरा होने पर भी कहीं ना कहीं एकत्र परिनिष्ठा, एक जगह तो जाके रुकना होगा, और जहां रुकेंगे बस वही अंतिम कारण होगा। इसलिए कहा मूले मूल अभावात अमूलम मूलम, जो कारण में और कारण का अभाव होने से वो अंतिम कारण जो है वो बिना कारण वाला होता है, नित्य होता है, अनादि होता है। ये परंपरा कहीं ना कहीं तो रुकेगी। अब चाहे प्रकृति पे रुको, चाहे और बीस कारण मान लो, तब भी एक जगह तो रुकना ही पड़ेगा। और हम यहाँ रुक गए, तुम वहाँ रुक जाओ, नाम मात्र का भेद होगा, रुकना तो पड़ेगा। हाँ जी, भोजन तैयार है? दस मिनट और है। चलो सूत्र को यहीं विराम देते हैं। कोई शंका हो तो बोलिए। अड़सठ सूत्र हुए, बोलिए जिसको शंका हो। हाँ बोलिए। पहली सृष्टि, पहली सृष्टि नहीं है ना, इसलिए तो हम उसको भी प्रवाह से अनादि मान रहे हैं। यदि पहली सृष्टि माने, फिर वही बात अभ्युपगम सिद्धांत, सपोज कल्पना करते हैं पहली बार सृष्टि बनाई ईश्वर ने, तो बहुत सारे प्रश्न उठेंगे, उनका उत्तर नहीं मिल पाएगा ठीक से, लॉजिकल आंसर नहीं मिल पाएगा। मान लो ईश्वर ने पहली बार सृष्टि बनाई, और जबकि वो अनादिकाल से है, आत्मा भी अनादिकाल से और प्रकृति भी, तो जब पहले दिन बनाई पहली बार, उससे पहले क्यों नहीं बनाई? पहले मक्खियां मार रहा था <laughs> पहले क्यों नहीं बनाई? तो कोई उत्तर नहीं है। और उस दिन क्यों बनाई, कोई रीज़न होना चाहिए, कोई कारण होना चाहिए। ईश्वर बिना कारण के तो कोई काम करता नहीं। जो भी बुद्धिमान होता है वो बिना कारण के काम नहीं करता, कोई कारण होगा सोच के फिर काम करेगा। तो जब चुपचाप पड़े हुए थे सारे, प्रकृति भी शांत थी, जीवात्मा भी बेहोश थे और ईश्वर अपने आनंद में था, तो उसने क्यों शुरू की सृष्टि?
और अगली बात अगली बात, जब पहली सृष्टि बनाएगा तो सारे मनुष्य बनाएगा या कोई गाय, घोड़ा, कुत्ता, वृक्ष, वनस्पति ये भी बनाएगा? बनाएगा ना? तो किसी को ईश्वर मनुष्य बनाएगा, किसी को कुत्ता बनाएगा, किसी को गाय बनाएगा, किसी को वृक्ष बनाएगा, किसी को गेहूँ बनाएगा, चना बनाएगा। बिना अपराध के, बिना कर्म के सुअर, कुत्ते, गधे, गाय, घोड़े, वृक्ष बनाने पड़ेंगे। यदि पहली बार सृष्टि मान ली तो। अब बिना अपराध के सुअर, कुत्ते, सांप, बिच्छू, गधे, घोड़े बनाना ये न्याय है या अन्याय है? तो रिज़ल्ट ये आएगा, यदि पहली बार ईश्वर ने सृष्टि बनाई तो वो अन्यायकारी बनेगा। अब बताइए, आप लोग ईश्वर को अन्यायकारी मानने को तैयार हैं? इसलिए हम कह रहे हैं पहली सृष्टि कभी नहीं बनी। पहली सृष्टि मानते ही ईश्वर अन्यायकारी हो जाएगा, जबकि वो न्यायकारी है। तो इसका अर्थ है वो पहली सृष्टि कभी नहीं बनाएगा, जब भी बनाएगा पिछले कर्मों से बनाएगा, कर्म के आधार पर बनाएगा। वो कर्म कहाँ से आए? पिछली सृष्टि से। उसमें कर्म कहाँ से आए? उससे पिछली से। इसलिए पिछली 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 चलती जाएगी, पहली सृष्टि कोई नहीं। ये बात बात खत्म, बस खत्म। वो जो चक्र है चल रहा है, सदा से चल रहा है, सदा चलता रहेगा। जो अनादि है तो अनंत भी है, जिसका आरंभ है उसका अंत है, जिसका आरंभ नहीं उसका अंत भी नहीं। तो प्रकृति से जो सृष्टि का प्रवाह चल रहा है ये अनादिकाल से चल रहा है, तो अनंत काल तक चलेगा, ये खत्म भी नहीं होने वाला। हम मुक्ति में जाएँगे, फिर वापिस आएँगे, फिर जाएँगे, फिर आएँगे, फिर जाएँगे, फिर आएँगे, इससे आगे कुछ नहीं होने वाला। आप हमेशा के लिए मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकते, और आप ना ईश्वर बन सकते कि भाई जान छूटे इस चक्कर से, वो छूटने वाली नहीं है। <laughs> हाँ जी बोलिए। याद याद शक्ति, स्मरण शक्ति, हाँ किसी की कम होती है, किसी की ज़्यादा। किस? हाँ ये इसके कई कारण हैं। स्मरण शक्ति किसी की कम है, किसी की ज़्यादा। एक कारण यह है कि जो व्यक्ति किसी बात को ध्यान से सुनता है, पूरी एकाग्रता से सुनता है, तो उसको जो ज्ञान प्राप्त होता है, उस ज्ञान का जो संस्कार बनता है वो सॉलिड होता है, मजबूत होता है। जितने ध्यान से सुनेंगे उसका संस्कार उतना बलवान होगा, जितना संस्कार बलवान होगा उतनी स्मृति बलवान होगी, सॉलिड होगी। एक कारण। जो ऐसे उड़ती उड़ती बात सुनेगा, ध्यान नहीं देगा, आधा दिमाग इधर आधा इधर, तो उसका संस्कार कमज़ोर होगा, तो उसकी मेमोरी भी कमज़ोर होगी, वो देर तक नहीं टिकेगी, जल्दी से भूल जाएगा।
दूसरी बात, जो बात आपने ध्यान से सुनी वो याद हो गई, उसका संस्कार पड़ गया और वो याद हो गई, आपने उसको याद कर लिया, याद आ गई। अगर इस बात को दोहराते रहेंगे, बार बार दोहराते रहेंगे तो नए नए संस्कार बनते रहेंगे। नए नए संस्कार बनते रहेंगे तो मजबूत रहेंगे, वो देर तक याद रहेगी बात, बीस साल, तीस साल, चालीस साल भी याद रहेगी अगर उसको आप रिवाइज करते रहे तो। और रिवीजन छोड़ दिया तो दो साल में भूल जाएँगे, पाँच साल में भूल जाएँगे। उदाहरण, आपने बचपन में गणित में गिनती सीखी थी, एक दो तीन चार पाँच सीखी थी, याद है? अब तक याद है ना? देखो पचास साल से याद है इनको। और पहाड़े भी सीखे थे, वो भी याद किए थे, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तीय पंद्रह, पाँच चौक बीस, वो भी याद है। सत्ताईस का पहाड़ा याद है, तैंतीस का पहाड़ा याद है, भूल गए। उस समय याद किया था, उस समय याद किया था, अब भूल गए क्यों? उसका रिवीजन नहीं हुआ। दो से लेकर के पंद्रह बीस तक के पहाड़े हमको याद हैं, क्योंकि इनका रिवीजन होता रहता है, ये काम में आते रहते हैं, व्यवहार चलता रहता है, सामान खरीदते रहते हैं। तो पाँच वस्तु खरीदी, पंद्रह रुपये की भाव है, तो पंद्रह बचे पचहत्तर, सीधा रिवीजन होता है तो याद रहता है। तो जो जो चीज़ें रिवाइज होती रहती हैं वो याद रहती हैं, वर्षों तक याद रहती हैं। कोई खास खास घटना हो गई आपके जीवन में, उसको आप हर दो छः महीने में दोहरा लेते हैं कि हाँ ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था। हर छः महीने में साल भर में दोहराते रहते हैं, वो आपको पचास चालीस साल तक याद रहेगी। जिस घटना को दोहराना छोड़ देंगे वो भूल जाएगी। तो ये बहुत सारे कारण हैं स्मृति के। कभी-कभी कोई चीज़ का आलंबन देखते हैं, उससे स्मृति आ जाती है। ऐसे बहुत सारे कारण हैं। न्याय दर्शन के एक सूत्र में स्मृति उत्पन्न होने के सत्ताईस कारण लिखे हैं, ट्वेंटी सेवन। फिर वहाँ लिखा ये तो एक नमूना है, ये तो एग्जाम्पल है, यूँ तो सैकड़ों कारण है। <laughs> तो ये कारण स्मृति के। हाँ जी, और बोलिए। संप्रज्ञात समाधि के लिए प्रकृति का क्या सौ टका?
सुख लेना, हाँ सुख लेना बंद करना, हाँ ये ज़रूरी है, सौ टका। उसके बाद समाधि शुरू होगी। हाँ हाँ संप्रज्ञात भी नहीं होगी उसके बिना, क्योंकि यदि आप सुख लेते हैं, दस टका सुख लेते हैं, मान लो दस परसेंट आप प्रकृति का सुख लेते हैं, तो आपको दस परसेंट उसमें राग होगा। जिस चीज़ का सुख लेंगे उसमें राग होगा, सुखानुशयी राग, ये तो लिखा है ना सूत्र योग दर्शन में, सुखानुशयी राग। जिस चीज़ का आप सुख लेंगे उसमें राग होगा। दस परसेंट सुख लेंगे दस परसेंट राग होगा, तीस परसेंट सुख लेंगे तीस परसेंट राग होगा, पचास परसेंट सुख लेंगे पचास परसेंट राग होगा। यदि दस बीस परसेंट भी राग है, राग है तो फिर अविद्या है, अविद्या के कारण तो राग होता है। और जब तक अविद्या है तब तक आपको तत्व ज्ञान नहीं है, पूरा पूरा तत्व ज्ञान नहीं है। अस्सी टका आपको तत्व ज्ञान है और बीस टका अभी मिथ्या ज्ञान है, अविद्या है, तो आप बीस परसेंट उसका सुख लेते रहेंगे। जितनी अविद्या होगी उतना सुख लेंगे, और जितना सुख लेंगे उतना राग होगा। जब तक अविद्या है, राग है, तब तक समाधि काहेगी? <laughs> कोई समाधि नहीं आने वाली। पूरा वैराग्य चाहिए, सौ टका, सौ परसेंट वैराग्य होना चाहिए, उसके बाद समाधि शुरू होगी। क्योंकि अगर राग द्वेष बचा है तो आपकी वृत्तियाँ उठती रहेंगी। जिन जिन वस्तुओं में राग है वो राग आपके मन में वृत्ति उठाएगा, जिसमें द्वेष है वो द्वेष वृत्ति उठाएगा। तो जब तक वृत्ति उठेगी तो चित्त वृत्ति निरोध कहाँ हुआ? वृत्ति रुकेगी ही नहीं, चालू रहेगी। जब तक राग द्वेष बचा हुआ है तब तक वृत्तियाँ उठती रहेंगी। और वो राग द्वेष बचा है क्यों बचा है? आप उसमें सुख ले रहे हैं इसलिए राग बचा हुआ है। सुख लेना बंद करेंगे तब राग हटेगा, जब राग हटेगा तब पूरा वैराग्य होगा, जब पूरा वैराग्य होगा तब वृत्तियाँ पूरी रुकेंगी, जब पूरी रुकेंगी इसका नाम समाधि है। योगश्चित्त वृत्ति निरोधा। हाँ नहीं है, वो आध्यात्मिक सुख है, समाधि वाला नहीं। समाधि वाला इससे भी ऊपर है, और ऊपर है। <laughs> भौतिक वस्तुओं के भोगने से जो सुख मिलता है उसकी कीमत एक रुपया मान लो, एक एक रुपया कीमत है उसकी, जो बढ़िया से बढ़िया सुख मिलता है, राजाओं को सुख मिलता है, खाने का, पीने का, नौकर चाकर का, सोना चांदी, मान सम्मान, सैल्यूट आदि, जितना भी बढ़िया बढ़िया सुख मिलता है, इसकी कीमत एक रुपया। और इसके सामने अब जो आप पढ़ रहे हैं, इस समय जो एक डेढ़ घंटे से पढ़ रहे हैं, इसमें आनंद आ रहा है? ये विद्या का आनंद है। इसकी कीमत एक हज़ार रुपया, भौतिक सुख की एक रुपया, उससे तो हज़ार गुना तो ये बेटर है, ये वाला जो अब मिल रहा है आपको इस विद्या के पढ़ने से। और जो आप सुबह बैठ के चिंतन करते हैं, चार आदमी बैठ के मीटिंग करते हैं, इन्हीं बातों पर विचार करते हैं, उससे जो सुख मिलता है वो विद्या वाला सुख है। इस खाने पीने से तो हज़ार गुना तो ये अच्छा है, और इससे भी हज़ार गुना अच्छा वो समाधि वाला है। हाँ, वो इससे भी और ऊंचा है, बहुत अलग होती। जैसे व्यक्ति पहाड़ पर बैठा हो, योग दर्शन में लिखा है, समाधि वाले को कैसा फीलिंग होती है, जैसे वो पहाड़ की चोटी पर बैठा है, वहाँ पर कोई समस्या नहीं, ना कोई मगरमच्छ है, ना कोई सांप है, ना कोई बिच्छू है, ना कोई कीड़े हैं, ना कोई कीचड़ है, ना कोई कोई समस्या नहीं, वो सब समस्याओं से सुरक्षित है ऊपर पहाड़ की चोटी पे। नीचे घाटी में कुछ लोग हैं बेचारे, तो घाटी में कीचड़ है, कांटे हैं, कील हैं, कौवे हैं, कबूतर हैं, चीलें हैं और बिच्छू हैं, सांप हैं, मगरमच्छ हैं, वो काटते रहते हैं लोगों को, हमला करते रहते हैं। तो नीचे घाटी वाले लोग तो परेशान हैं इन समस्याओं से, और जो पहाड़ की चोटी पे बैठा है वो इन सारे से छूट गया। तो जैसी उसकी स्थिति है पहाड़ की चोटी पर बैठे व्यक्ति की, ऐसी समाधि वाले की स्थिति है। और जो संसार के लोग हैं वो घाटी वाले हैं, वो समस्याओं से घिरे हुए बेचारे परेशान हैं। किसी को बेटी तंग कर रही है, किसी को बाप तंग कर रहा है, किसी की पत्नी तंग कर रही है, किसी का पति तंग कर रहा है, उसको सांप बिच्छू काटते रहते हैं। ये स्थिति बताइए योग दर्शन में। <laughs> हाँ जी बोलो। हम्म हम्म समाधान क्या? हाँ, तो नेगेटिव विचार आते हैं, जिसको नेगेटिव विचार आते हैं उसका कारण अविद्या है। मन जड़ है या चेतन? तो जड़ वस्तु क्या स्वयं क्रिया करती है? जब स्वयं क्रिया नहीं करती तो विचार तो कोई भी नहीं आने वाला। मन तो जड़ है, ना उसमें पॉजिटिव आएगा ना नेगेटिव आएगा, कोई भी नहीं आएगा। आत्मा चेतन है, वो पॉजिटिव विचार उठाएगा, वो नेगेटिव उठाएगा, सारे विचार आत्मा ही उठाएगा। अब उसकी गलती क्या हो रही है, उसको पॉजिटिव विचार उठाने चाहिए, अब वो उठाता है नेगेटिव, ये दूसरी गलती है।
पहली गलती ये है कि वो ये मानता है विचार अपने आप आ रहे हैं, ये पहली गलती। दूसरी गलती, वो जो विचार उठा रहा है वो नेगेटिव उठा रहा है। नेगेटिव मत उठाओ, पॉजिटिव विचार उठाओ। ईश्वर ने मुझे बहुत शक्ति दी है, बहुत विद्या दी है, बल दिया है, बुद्धि दी है, माता पिता दिए हैं, अच्छे गुरुजन हैं, अच्छी पुस्तकें हैं, मैं इनकी सहायता से बहुत आगे बढ़ सकता हूँ। ऐसे सोचना चाहिए। ये पॉजिटिव विचार है। और जो समस्याएं हैं, नेगेटिव विचार हैं, उनका समाधान ढूंढना चाहिए। कुछ स्वयं ढूंढो, कुछ माता पिता से पूछो, कुछ पड़ोसियों से, कुछ मित्रों से, कुछ गुरुजनों से, जहाँ से भी समाधान मिले योग्य व्यक्ति से, उससे समाधान ढूंढो और मस्त रहो, उसके लिए मेहनत करो। नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए, क्या होगा, कैसे होगा, ओहो मैं तो बिल्कुल मूर्ख हूँ, मुझे तो कुछ नहीं आता, मेरे बस का कुछ नहीं है, मैं तो फंस जाऊँगा। ये नेगेटिव विचार है, ऐसा नहीं आना चाहिए, उसको रोको। पॉजिटिव सोचो, मेरे पास बहुत सारे साधन हैं, मैं बहुत आगे जाऊंगा और इतने लोगों की सहायता लेके चलूँगा। तो ये, ये इसका समाधान है। खुद अपने आप को मोटिवेट करें, मैं अच्छे विचार उठाऊंगा, पॉजिटिव उठाऊंगा और मैं जीत जाऊंगा, ये समाधान। हाँ जी, तो यहाँ विराम देते हैं। अगली सूचना श्री लालचंद जी।
एक बार प्रचंड करतल ध्वनि से पूज्य स्वामी जी महाराज का बहुत बहुत धन्यवाद है। जैसे आज पता चला कि सांख्य दर्शन ऐसा ही है, इन्होंने प्रश्न किया था कि ऐसा क्यों लिखा, ऐसा क्यों नहीं लिखा, तो आपने ये कहा कि ये विद्या ऐसी ही है।
हाँ। हाँ।
तब स्वामी जी महाराज वास्तव में आज पता चला कि अगर संप्रज्ञात का पहला अगर स्टेप भी पार करना हो तो कम से कम इतना काम तो करना पड़ेगा, तो ये, लेकिन ये भी साथ साथ में चलते रहता है कि ये जो आनंद है उसका कोई होड़ नहीं, कोई इसकी उपमा नहीं दे सकते।
हम्म। करना पड़ेगा। जी।
लगभग दो कलाक जैसा समय हो गया है।